कुदेव जो पी असी महोगे बाबाल इन रात पड़ना है मजा वो धामाल कावबर ले थसरे ठेन सन अरे कावबर ले थसरे ठेन सन जब अपसर बनके तेकर पेधामाल ये कैसे होगा से हेलो फेरेंट्स वेलकम टू कॉमडिशन कम्मूनिटी कॉमडिशन कम्मूनिटी में आपका एक बार फिर से स्वागात है हमारी टॉप MCQ सीरिज में टार्गेट आउन प्लेंस जिसमें हम मल्टिपल चॉइस कोसन के साथ-साथ आपको संपूर्ण सिलेबस कराने का प्रयास कर रहे है और इस संपूर्ण सिलेबस कराने में जो हमारा विशाज चल रहा है वह है भारती इतिहास भारती इतिहास जो सबरे 8 बजे और साम को 8 बजे आपको 36 गड़ पढ़ने को मिल रहे है इसी के साथ साथ भारती इतिहास के लावा अन्य जो विसे हैं उसे भी कराने का हमारा प्रयास है तो आप हमारे प्लेटफॉर्म पर कॉम्टिशन कम्मूनिटी के प्लेटफॉर्म में जुड़े रहें और बने रहें और अपने प्रिलिम्स की तैयारी को मजबूत करें चलिए तो यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे भारती इतिहास को और भारती इतिहास में जो हमारा टॉपिक चल रहा है वह है राष्टी आंदुलन राष्टी आंदुलन में हम देख रहे थे कि गांदी जी कैसे यहाँ पर नैशनल मूवमेंट में अपना युगदान दे रहे है और गांदी जी के द्वारा एक जन आंदुलन की सुरुवात भी की गए थी तो पहला बड़ा एक जन आंदुलन था वह था सयोग आंदुलन और दूसरा एक जन आंदुलन था उसके बाद का उसे कहते हैं सविनय अवग्यांदुलन तो मैंने आपको पिछले क्लास में जो पॉइंट जहां पर जब हम टॉपिक खतम किये थे उसी टॉपिक से आगे बढ़ाना चाहूंगा और जो चातर अभी जुड़े हैं उनको बताना चाहूंगा कि अभी हम पढ़ रहे हैं सवीना वग्यांदुलन और सवीना क्लियर है साथी साथ इसी से जुड़े हुए प्रश्ण को भी हम देखते हुए चलेंगे तो यह तरीका आपको पता है कि हम प्रश्ण भी देखते हैं और सिलिबस को पढ़ते भी हैं तो यहाँ पर हम जान चुके हैं दांडी मार्च के बारे में तो दांडी मार्च के बार साथ 6 अप्रेल को ये घुशना करेंगे कि अब हमारी एक अंदुलन की सुरुवात हो रही है वो अंदुलन है सविनय अवग्या अंदुलन और उसी दांडी में अंग्रेजों के नमक कानून को नमक बना कर गांदी जी के द्वारा उस कानून को भी तोड़ा जाएगा क्लियर है चलिए तो हम देखने वाले हैं प्रथम सविनय अवग्या अंदुलन के अगर बात करें तो इसे कहा जाता है प्रथम सविनय अवग्या अंदुलन या मुव्मेंट जिसकी सुर्वात होनी है 6 अप्रेल 1930 को ठीक इसके पूर्वक गांदी जी ने क्या किया दांडी यातरा की और दांडी यातरा कैसे की पैदल मार्च निकाल कर या पैदल यातरा करके अब जो है गांदी जी के साथ साथ कॉंग्रेस की जितने भी जुड़े हुए सदस्य थे उनके द्वारा इस अंदोलन में अपना युगदान दिये जाएगा और गांदी जी का जो तरीका है की पैदल मार्च निकालना उस तरीके को कुछ निता फॉलो करेंगे जिसमें हमको देखने मिलेगा की के कलपपन के कलपपन के द्वारा केरल में काली कट से लेगर काली कट से लेगर पैनूर तक की यातरा करेंगे तो याद रखेंगे के कलपपन जो है केरल में काली कट से लेगर पैनूर तक की पैदल यातरा करते हैं वैसे ही अगर हम तमिल नाडू की तरफ जाएं तो वहाँ पर हमें मिलेंगे सी राज गुपाला चारी तमिल नाडू में इनकी जो यातरा रहेगी वह रहेगी त्रीचना पल्ली से वेदा रण्यादम ठीक तो इनकी यातरा कहां से कहां तक त्रीचना पल्ली से लेकर वेदा रण्याम वेदा रण्याम तक ही यातरा करेंगे तो यहाँ पर गांदी जी का जो तरीका था पद यातरा का वैसा ही पद यातरा चलने का काम के कलपन के द्वारा काली कट से पेनोर में किया गया और सी राजगुपालाचारी के द्वारा त्रिचना पली से वेदा रणियम तक किया गया ठीक है इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं कि गांदी जी के तुल्णा पैरिस में पैरिस के नैपूलियन के मार्चे से भी की जाती है और मुसलिनी के रोब मार्चे से भी की जाती है तो उस समय की कुछ बड़े ऐसे अंदोलन हुए थे जिससे गांदी जी की तुल्ला की जा रही थी तो क्या आप बता सकते हैं तुल्ला किसे महान सुदंतगा सेनानी ने की थी कमेंड सेक्शन में जरू बताईएगा कि पैरिस के मार्च से नेपोलियन के मार्च से और मुसलिनी के मार्च से मैसलिनी जो पैदयातर उस समय की थी उससे तुल्ला किसने की थी इसे आप कमेंड सेक्शन में जरू बताईएगा ठीक अब देखे यह जब अंदोलंग चल रहा था यह जब अंदोलंग चल रहा था समीनव अग्या अंदोन की सुवात हुई तो इसका नेतित्वर उत्तर पस्चीम ठीक उत्तर पस्चीम नौर्थ वेस्ट उत्तर पस्चीम सीमांत प्रांत में सीमांत प्रांत में जिसे हम कहते हैं नौर्थ वेस्ट फ्रेंटियर प्रोविंस फ्रेंटियर प्रोविंस में नेति तो कर रहे थे जिनका नाम था खान अब्दुल गफार खान खान अब्दुल गफार खान नौर्थ वेस्ट प्रोविंस जिसे हम आज के टाय में पाकिस्तान के उस तरफ का जो छेतर है अफगानिस्तान बलुजिस्तान के छेतर को उस समय कहा जाता है उस छेतर में खान अब्दुल गफार खान के द्वारा आंदूलन का नेति तो किया ग कहते हैं खुदाई खिदमत गार क्या कहते हैं खुदाई खिदमत गार खुदाई खिदमत गार भी हम उसे कहते हैं उस संगठन को और इसी खुदाई खिदमत गार के द्वारा या खान अब्दुलकभार खान के द्वारा एक आंदुलन चलाया गया जिसे हम कहते हैं क्या लाल कूरती आंदोलन भी इसे कहा जाता है लाल कूरती आंदोलन यानि यहाँ पर लाल कपड़े पहन कर यह अपना विरोध दर्ज़ कराते थे और वहाँ पर अंग्रेजों के सामने यह आंदोलन किया करते थे ठीक अब देखिए एक प्रेशने यहां पर बनता है ये जो खान अब्दुलगफार खान है इन्हें किस नाम से और बुलाया जाता था बताईए कमेंट सेक्शन में खान अब्दुलगफार खान जी को और किस नाम से और किस नाम से बुलाया जाता है बताईए कान अब्द इन्हें सिमान्त गांधी भी कहा जाता है सिमान्त गांधी ठीक है अर यह सिमान्त नाम क्यों पड़ा क्योंकि यह सिमान्त प्रांध में सिमान्त प्रॉविंस में वैसा ही आंदोलन कर रहे हैं जैसे गांधी जी कर रहे हैं comparison एक तुलना करते हुए यहाँ पर गांधी जी से एक तुलना इनकी की गई और निगो कहा गया क्या सीमांत गांधी सीमांत गांधी ठीक है समझते जाएगे सब आंदोलन के समय की घटना है ठीक है जितने important factor में बता रहा हूँ यह सब exam में पूछे जाएंगे clear है चली इसके लावा हमें देखने को मिलेंगे कि मरीपूर और नागा लाइन के तरफ नागा लाइन के छितर में एक तेरा वर्सी बालिका तेरा वर्सी यूती ठीक तेरा वर्सी एक बालिका होंगी जिनका नाम होगा गडनलियू गडनलियू और गडनलियू के द्वारा उस छेतर में नागालेंड और मरीपूर के छेतर में बहुत ही बہटर सासिक कदम उठाया जाते हैं और यहा पर उनके द्वारा अपने छेतर में आंदुलन किये जाते हैं अंगरेंजो के खिलाप तो यहाँ पर उस आंदोलन का जब लेती तो कर रही थी गड़नलियों तो गड़नलियों को गिरफतार कर लिया गया तो याद रखेगा गड़नलियों को वर्स 1932 में गिरफतार किया गया गिरफतार कर लिया गया ठीक अब वहाँ पर मुद्दे अलग थे है ना सुभावी सी बात है वहाँ पर छेतरी मुद्दे रहे होंगे तो छेतरी मुद्दों के लिए वहाँ पर लड़ाई चल रही थी तो वहाँ पर गर्णलियू जो है जब यह अंदोलन को कर रही थी तब उनकी गिरफतारी होती वर्ष 1932 में और आगे चल कर जब यह जेल में रहती हैं तो जेल में इनसे मिलने जाते हैं जवाहलाल नहरू याद रखेगा जेल में इनसे मिलने जाएंगे कौन जवाहलाल नहरू और जवाहलाल नहरू जो है इन्हें एक टाइटल देंगे और उन टाइटल होगा रानी रानी की उपाधी जवाहलाल नहरू जी के द्वारा दिए जाएगे पूछा हुआ कोश्चन है ध्यार रखिएगा तो ये गड़न्यू नाम की जो बालिका है इसे क्या देंगे एक रानी की उपाधी देंगे तब जाकर ये रानी गड़न्यू कहलाएंगे रानी गड़न्यू कहलाएंगे क्लियर है ये बात ठेक तो रानी गड़न्यू कब कहलाएं जब जवाहल नहरू ने इनको क्या कहा रानी कहा गड़न्यू को क्लियर है ठीक तो ये सब जो घटनाएं हम देख रहे हैं ये सब समीनाय वग्या अंदुरन के समय चल रही थी इस समीनाय वग्या अंदुरन के समय हम को देखने मिलेगा धरसाना के कारखाने में जाकर गांदी जी के जो पुत्र हैं मडी लाल के द्वारा भी वहाँ पर विरो दर्च करवाय जाएगा इसके अलावा चतिस गड़ में भी आप देखेंगे चतिस गड़ में भी समीनाय वग्या अंदुरन का प्रभाव पड़ा और इसी समीनाय वग्या अंदुरन के समय में हम को देखने मिलेगा कि चतिस गड़ के रायपूर से रवी संकर सुकल है आप इसे शुरूप से आप देखे हैं हमारे 36 गड़ में नमक नहीं मिलता नमक याने की बोलना चाहिए समुदरी तट का छेत रही नहीं है तो नमक कैसे बनाएंगी तो यहाँ पर नमक बनाने के लिए केमिकल का यूज किया गया और केमिकल कौन सा हो जाएगा बताइए सोडियम क साइनी क्रिया के द्वारा तो यहाँ पर उस प्रकार से नमक बनाया है कोई कमेंट सेक्शन में यह बता सकता है कि कौन सा ऐसा वेक्ति था कौन से निता थे जिनों ने 36 गड़ में 36 गड़ में नाली के पानी से नमक बनाया था नाली के पाने से और उस नमक को बेचा भी था उन नमक को बेचा भी था यह आप कमेंट स्क्रेश्मन बताईए किसे नाली के पानी से नमक बनाया था यह सब इसी समय की घटना है इसी समय की घटना है इसके अरावा गांदी जी ने एक और बात कही थी कि जीने छेत्रों में नमक की उपलब्दता नहीं है उस चेत्रों में जहां पर नमक की उपलब्दता नहीं है और नमक जहां पर नहीं बनाया जा सकते उस चेत्रों में जंगल सत्यगरा करने की बात कही और जंगल सत्यगरा का मतलब यह कि जंगल में उस समय कुछ फॉरेष्ट को जंगलों को रिजरो कर दिया गया था और गांधी जी ने कहा कि आप जाईए और जंगल में आप अंग्रेजों के कानूनों को तोड़िए और कानून कैसे तूटेंगे जब यह अपने जानवरों को मवेशियों को वहाँ पर चैरने के लिए भेजेंगे ठीक है तो इस प्रका जाओ आपको देखने मिला ठीक अब जब यह प्रथम सभीनय वग्यांदुलन चल रहा था उस समय साइमन रिपोर्ट पेस की जा चुकी थी और साइमन रिपोर्ट पेस की गई थी लंडन में अब लंडन में जो साइमन रिपोर्ट पहुंची है उस पर चर्चा करने के अब यहां पर जब प्रथम सभीना वग्यांदुलन चल रहा था तो अंदुलन के चलने के समय ही गांदी जी की गिरफतारी हो गए थी और वो समय जेल में थे जब पहला इनका बैठक होना था साइमन रिपोर्ट के लिए और साइमन रिपोर्ट पर चर्चा के लिए जो बै समयलन देखने मिलेगा जिसे हम कहेंगे क्या प्रथम गोलमेज समयलन प्रथम गोलमेज समयलन या इसे ही कहेंगे हम फर्स्ट राउंड टेबल कॉनफरेंस फर्स्ट राउंड टेबल कॉनफरेंस ठेक फर्स्ट राउंड टेबल कॉनफरेंस की अगर बात करें तो इसकी सु वात होनी है 12 नवंबर 12 नवंबर 1930 को ठेट इस्थान के अगर मैं बात करूं किसी स्थान पर होगा तो यह था इस्थान जैंस पैलिस लंदन जैंस पैलिस लंदन और अध्यच्छता जो करेंगे वो होंगे रैमजे मैकडॉनल्ड रैमजे मैकडॉनल्ड यह उस समय के बिटेंग पधान मनती थे जो इसकी क्या कर रहे थे अध्यच्छता कर रहे थे रैमजे मैकडॉनल्ड अध्यच्छ बारन अमबर को सुरवात होगी पहला राउंटिबल कॉन्फरेंस है अब यहाँ पर जो साइमन रिपोर्ट पर जब चर्चा होनी थी तो यहाँ पर मैंने क्या बताया कि साइमन रिपोर्ट पर जब चर्चा होनी है उस समय गांधी जी कहा है जेल में है तो गांधी जी विसे सुरुप से जब उनको अमंधिर्ट करने की बात थी तब तो ऐसा उस समय तो गांधी जी पहुँची नहीं सकते थे किसी भी हाल में वहाँ पर आहीं नहीं सकते थे क्योंकि उनको रखा गया था जेल में तो गांधी जी पहले गोल में सम्मिलन में पहुँच नहीं पाते हैं और साथी साथ कॉंग्रेस के जो बड़े नेता हैं और कॉंग्रेस पार्टी भी इस सब पहले गोल में सम्मिलन में नहीं पहुँचती यहां जो लोग पहुंचेंगे वो होंगे देशी रियासत के राजा और अन्यप पार्टी के लोग जिसमें विसेश रूप से आप याद रखेंगे दलितों का नेती तो करते हुए बी यार अमबेटकर जी इस पहले गोल में सम्मिलन में पहुंचेंगे अब यहां पर जो साइमन रिपोर्ट में जो चर्चा होनी थी उसमें यहां पर ब्रिटिस सरकार के द्वारा देखा जाता है कि यहां पर जो मुख्य घटक हैं जिसकी बात करें कॉंगरेस और गांधी ज नहीं है तो यहां पर अगर हम कोई फैसला लेंगे डिसिजन लेंगे तो वह सफल नहीं हो पाएगा इस कारण से पहला जो गोल में सम्मिलन की अगर मैं बात करूं तो यह पूर्णता क्या रहा असफल रहा पूर्णता अगर मैं बात करूं तो क्या था असफल एक गोल में सम् अब देखिए पहले गोल में सम्मिलन के पशाद यहां पर गांदी जी को बुलाने का प्रयास किया जाएगा और जो हमारे भारत में ततकालीन वाइसराय लौड इर्विन थे उन्हें कहा गया कि आप गांदी जी से चर्चा कीजे और मना के उनको जैसा भी समझा के या उनकी क कुछ मांगे हैं उसे स्विकार करके उन्हें कैसे भी करके दूसरे गोल में सम्मिलन में बुलाया जाए तब यहां पर हमको देखने मिला कि गांदी जी को वर्स 1931 में रिहा किया गया और रिहा करने के पशाद अब गांदी और इर्विन की बीच में एक समझहोता होगा तो समझहोता क्लियर है तो इसे कहते हैं गांदी इर्विन समझहोता जो होगा 5 मार्च 1931 को 1931 ठीक इस गांदी इर्विन समझहोते को हम दिल्ली समझहोता भी कहते हैं क्योंकि यह समझहोता होगा कहां दिल्ली में दिल्ली में यहां समझहोता होगा गांदी इर्विन समझहोता ठिक अब यहाँ पे समझाता कि इनके बीच हो रहा है तो महात्मा गांधी महात्मा गांधी और तत्कालीन वाई सराय तत्कालीन वाई सराय लौड इर्विन के बीच लौड इर्विन के बीच ठिक अब देखो विसेस क्या रहता है उससे समझे अब यहाँ पर इर्वीन को जो है गांधी जी को भेजना है कहां तयार करके लंदन और लंदन अगर गांधी जी जाएंगे तो अपनी मांगों को जब तक इर्वीन के सामने नहीं रखेंगे और इर्विन उनकी मांगे स्विकार नहीं कर लेगा तब तक गांधी जी लंदन नहीं जाएंगे इसी बीच हमें देखने को मिलता है गांधी जी की एक मतपून मांग रहती है उसे कनेक्ट कीजेगा समझेगा पॉइंट को इसमें दो चीजे में आपको समझाओंगा गांधी जी की एक मांग रहती है जो बहुत सारी इनकी मांगों थे 11 पॉइंट डिमांड याद होगा 11 सुत्री मांगों के में एक डिमांड थी कि जितने भी आंदोलन में अभी जो समीना वग्या आंदोलन हुआ एक पॉइंट यहां पर गांदी जी विसे सुर्प से रखेंगे कि जितने भी आंदोलन में राजमतिक बंदी पॉलिटिकल पिजनर जिनोंने अहिंसा के मार्ग पर चलते हुए आंदोलन किया उन्हें रिहा किया जाए ये विसे सुर् ठीक पॉलिटिकल पिजनर जितने भी पॉलिटिकल पिजनर राजमतिक बंदी है जो अहिंसा अहिंसा नौन वॉइलेंस के मार्ग पर चलकर आज़ोलन किये है उन्हें रिहा किया जाए उन्हें रिहा किया जाए साथी साथ आपको देखने मिलेगा इस पॉइंट को आप ध्यान दीजेगा साथी साथ ठीक यहाँ पर देखें अहिंसा वाले टर्म को ध्यान समझेगा साथी साथ गांधी जी के पास उस समय एक लेटर था एक पत्र था जब यह गांधी इर्विन समझाता होना था उसके पहले और उस लेटर में जो बात कही गए थी वा बात कही गए थी हमारे क्रांती कारियों से सम्मंदित जिसमें भगसी सुखदेव राजगुरू को फासी की सजा तैकर दी गए थी और फासी अनकारावास में बदल दीजे और कैसे भी करके इन्हें रिहा करानी का प्रयास कीजे अब आप समझें यहां पर जो बात हो रही है उसमें जो पॉइंट है इंपॉर्टेंट पॉइंट वो क्या है अहिंसा ठीक है गांधी जी ने जो कहा कि अहिंसा के मार्ग पर चलकर आंदूलन किये गए उन्हें रिहा कीजिया पॉलिटिकल पिजनर जो है जेल में बंद है उन्हें रिहा कीजिया अगर उन्हें हिंसा नहीं की उन्हें रिहा की परन्तु यहां पर गांधी जी जो है क्रांधी कारियों की बात करें और क्रांधी कारियों को जब यह पत्र अगर गांधी जी वहाँ पर देंगे तो वहाँ पर तो यह क्रांधी कारी ने क्या किया है सौंडर्स की हत्या की है और एक जगन्य अभ्राद उस समय किया है यह था गांधी जी के लिए और गांधी जी ने यहाँ पर देखा कि उन्होंने वॉयलेंस का या हिंसा का मार्ग अपना है तो गांधी जी जब ये लेटर लेकर इर्विन के सामने ले जाते हैं और समझोते में इस लेटर से कोशिस करते हैं कि क्रांधी कारियों को जो फांसी की सजा है उससे रुकवा पाएं तो इस कारिय में गांधी जी क्या होते हैं असफल हो जाते हैं ये गांधी जी की यही वाली मांग स्विकार नहीं के जाती और ये स्विकारणा होने के कारण आगे आगे आपको यही प्रभाव देखने मिलेगा मैंने बताया भई ये समझवता कब हो रहा है पांच मार्च जान रखेगा ये समझवता कब हो रहा है पांच मार्च को यह समझाता हुआ है और गांधी जी क्योंकि क्रांथी कारियों की जो आजी वन कारवास या इनको सजा कम करने की जो बात थी वो नहीं करवा पाए इस कारण से आगे चल कर आपको देखने मिलेगा कि 23 मार्च 23 मार्च 1931 के दिन हमारे देश के तीन महान सबूत सुख़देव, राजगुरु, भगसी तीनों को फांसी की सजाद दे दी गए तो यहाँ पर इसी कारण से जब भी आप भगसी मूवी का भी देखेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पर गांधी जी को काले जंडे और काले फूल दी जाते हैं, काले गुलाब के फूल दी जाते हैं, जो इस बात का प्रतीक होता है कि हम विरोध कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं रहे हैं समझ महारी बातें ही तो यहां पर क्या हुआ था 23 मॉठी की दिन इन तीन ख्राण्धी कारियों को फासी की सजा दी गए थी अभ यहां पर गांोटी जी का समझाता हो गया इर्विन के साथ और गांधी जी की जो मांगे स्विकार की गई उसके पश्चाद गांजी जी कहा कि अब मैं जो second round table conference है उसमें जाने को मैं तयार है ठीक अब गांधी जी निकलेंगे कहा के लिए second round table conference के लिए जिसे हम कहेंगे दुटिये गोलमेज सम्मेलन दुटिये गोलमेज सम्मेलन क्लियर है यह दुटिये गोलमेज सम्मेलन होना है ठीक पहला हुआ था बारा नवमर को और यह होगा 7 सितंबर को 7 सितंबर 1931 अगले ही साल इस्थान वही है लंदन ठीक अध्यक्ष है रेमजे मैकडॉनल्ड तीनों में आप याद रखेंगा रेमजे मैकडॉनल्ड ही क्या थे अध्यक्ष थे रेमजे मैकडॉनल्ड ठीक रेमजे मैकडॉनल्ड अध्यक्ष थे तो 7 सितंबर 1931 को यहाँ पर दूसरा गोल में सम्मेलन होना था इसमें अगर हम बात करें तो गांधी जी गांधी जी और कॉंग्रेस पार्टी सामिल हुए थे कॉंग्रेस पार्टी के प्रमुख निता सामिल हुए थे ठीक इसके अलावा मैंने एक और नाव आपको बताया है उससे ध्यान रखेंगे दलीतों का निती तो उस समय किया गया था दलीतों की तरफ से बी आरम बिटकर जी इनकी बात रखने गयते दलीतों की तरफ से ठीक है तो देखिए यहाँ पर होता क्या है ध्यान समझे जो चीजे बता रहा हूँ हाँ आप ध्यान दीजिए ठीक यह है राउंटेबल कॉंफेंस जहां गांधी जी पहुंचे राउंटेबल कॉंफेंस अब देखिए होता क्या है सेकंड राउंटेबल कॉंफेंस गोल में सम्मिलम में गांधी जी को पहुंचना था गांधी जी उस समय राजपुताना जहाज से कहां पहुंचते हैं लंदन पहुंचते हैं और लंदन पहुंचने से पहले यहाँ पर जब वो जहाज में रहते हैं और जहाज से उतरने वा को देखने आते हैं कि जिस व्यक्ति ने अंग्रेजों की नाग में दम कर दिया है और अंग्रेजों को लोहे के चने चबाने पर मुझबूर कर दिया है ऐसा ये कौन सा व्यक्ति है गांधी जी कौन है ये देखने के लिए लंदन के लोग वहां पर पहुंचते हैं ठीक है और लंदन के लोग सोच रहे थे कि कोई एदम बहुती महामानाव टाइप का व्यक्ति होगा बहुती दमदार व्यक्ति होगा ऐसा उनको उम्मित था जब गांधी जी वहां पहुंचते हैं जहाज से शीप से पहुंचते हैं राजपुताना जहाज है नाम याद रखेगा विष्टन चर्चिल यादोगा मैंने बताया था विष्टन चर्चिल के बारे में तो विष्टन चर्चिल गांधी जी को जब देखते हैं पहली बार तो देखने के बाद यों बोलते हैं कि ये तो अर्दन अगर ह्फ़कीर की तरह नजर आ रहा है जिसके तन पे कपड़ा केवाल उसने धोती बांधी हुई है और एक गमचा डाल रखा है सफेद कलर का तो उसी को देखते हुए चर्चील इसी समय का टाइम में यही दोर है जब लंदन के लोग भी देखना चाते थे और चर्चील भी जब देखता है गांधी जी को तो उनको अर्धंग नंगर फकीर कहता है किसके बदन पर तो आधा ही कपड़े है ऐसा वो कमेंट करता है इसी टाइम की बात है आप देख सकरे हैं यहां पर गांधी जी को गांधी जी एक साल ओड़े हुए मातर एक कपड़ा ओड़े हुए सफेद कलर का ठीक है और वहां पर वो बैठक में सामिल होने गए बिलकुल आम वेक्ति की तरह समान्य वेक्ति की तरह वो रहते थे उनका जीवन ही वैसा थे ठीक तो लंदन के लोगों की सुकता उनको देखकर लगा कि वो कोई महामाना होंगे बड़े दम साधान फकीर की तरह वो दीख रहे हैं ठीक अब यहां पर इस राउंड टेबल में गोल में सम्मिलन में गांधी जी पहुंचते हैं गोल में सम्मिलन याद रखेगा ये गोल में जैसा ये गोल क्यों था चेर या टेबल गोल क्यों रखेगा थे इससे आप समझे इसका रखने का भी एक कारण था गोल में सम्मिलन गोल में सम्मिलन या राउंड टेबल र बैठे हुए हैं और आमने सामने बैठे हुए इसके अलावा अगर यहां पर गोल में नहीं होता तो होता क्या कि एक कोई बड़ा नेता सामने बैठता और सब उसके यहाँ पर सामने चेर लगी होती और उसके सामने एक बड़ा नेता एक बड़े चेर में बैठा होता है तो उससे क्या होता है उसे व्यक्ति को महान दिखाने का या अध्यक्ष को ऐसा दिखाने का प्रयास किया जाएगा कि अब अगर वो उस जगह पर बैट गया है तो सामड़े के वैक्ति ने का प्रयास करेगा ठीक है जैसे कि आप देखते हैं एक कोट में ले लिजिए जैसे कोट में जज बैठे होते हैं तो जज को उपर बैठाया जाता है जज की भूमी का कहानती उपर ठीक है और सभी जो आम जन है या कैदी है उनको थे ठीक है गोल में सम्मिलन रखा गया ताकि समान रूप से सभी अपनी बाते रख पाए और एक अच्छी चर्चा वहाँ पर हो पाए साइमन रिपोर्ट पर साइमन कमिंसन की रिपोर्ट पर ठीक अब देखें मैंने क्या बताया ये जो चल रहा है सम्मिलन ये है आपका दूतिय गोल में राउंटेबल कॉन्फरेंस दूसरा राउंटेबल कॉन्फरेंस चल रहा है अब यहाँ पर होता क्या है इस सम्मिलन में एक बात निकल कर आती है और वह बात होती है सांपरदाइक रू इस सम्मेलन में बी आर अमबेटकर जी के द्वारा अमबेटकर जी के द्वारा दलितों के लिए प्रिथक चुनाओ प्रिथक चुनाओ या सेपरेट इलेक्टोरेट की मांग की जाती है अब इस जब प्रिथक चुनाओ की मांग होती है तो यहाँ पर समझ से क्या आती है उससे समझे प्रिथक चुनाओ का अर्थ होता है कि अब जो है दलित केवल दलित को ही चुन सकते है ठीक दलित वेक्टी केवल दलितों को ही चुन सकते हैं इसके अलावा अन्य जो वेक्टी है उनको अब यहाँ पर वोट डालने का चुनाओ का अधिकार नहीं होगा जैसे अभी प्रेजेंट टाइम में आप जो देखते हैं वहाँ एक प्रकार का सयुत चुनाओ है ठीक है अगर दस वाड हैं दस वाड में मालो की बात किसी वाड में OBC वेक्टी अगर खड़ा है चुनाओ में तो उस OBC वेक्टी को सभी वर्ग के लोग चुनते हैं चाहे वो हिंदू हो मुसलमान हो ST हो SC हो OBC हर कोई वेक्टी वहाँ पर वोट डाल सकता है यह चुनाओ की प्रक्रिया है जो प्रेजेंट डाइम में चल दी है परन्तु वहा थी खड़े होंगे चुनाओ में और वोट डालने वाले भी दली थी होंगे इसे कहा गया separate electorate अब यह मांग अचानक से नहीं आई है इसके पहले भी मुसलमानों को सिखों को यह अधिकार की प्रितक चुना होना चीए यह अधिकार पहले ही दिया जा चुका है क्या आप कमे कि मुसलमानों को किस अधिनियां के तहद किस वर्ष प्रितक चुनाओ का अधिकार separate electorate का अधिकार दिया गया comment section में जरू बताइए कि separate electorate का अधिकार उनको कब मिला इसके बारे मैं बताइए गया ठिक तो यहां पर प्रितक चुनाओ की मांग कर दी गई BRM बेटकर जी के द्वारा और BRM बेटकर जी ने जैसे ये मांग रखी गांधी जी ने कहा कि मेरा ये प्रयास है कि मैं पिछुडों को दलीतों को और अन्य समाज के वर्गा के लोगों को समान भूप से एक प्रेटफॉर्म पर एक दरजेपले का राँ प्रंतु अगर इस प्रकार से पिछुनाओ अगर इनके लिए हुआ तो मैं ये छुवा छूद की भावना जो इनके याने इनके लिए जो छुवा छूद जो चल रहा है अस्पिस्यता की भावना जो लोगों के मन में है इसे मैं नहीं मिटा पाऊँगा अगर पिथक चुनाव हुआ और इसी बात पर इसी बात पर गांधी जी ने यह जो सम्मिलन था राउंटेबल कॉन्फरेंस था उसे छोड़ दिया और इसी विवाद के साथ यह सम्मिलन भी दूसरा गोल में सम्मिलन एक प्रकार से असफल रहा समझ मैं क्या विवाद हुआ था ठीक पिथक चुनाव का मामला था सेपरेट इलेक्टूट की बात आई थी जिसका आण से गांधी जी ने यह सम्मिलन बीच में ही छोड़ दिया बीच में ही छोड़ दिया यहां पर हमने जान लिया सेकंड राउंट टेबल कॉंफेंस के बारे में एक प्रेस्टन देखिए फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे ठीक कोश्चन देखिए जवाब दीजिए प्रेस्टन देखिए जवाब दीजिए इसे हमने पिछले क्लास में स्वराज पार्टी के बारे में पढ़ा था आप बताएंगे इसका आंसर क्या होगा ठीक भारत में स्वराज पार्टी की साफना निमने लिखित कारणों में इसे एक कर लिजेगा इसे एक अथवा अधिक के लिए की गए थी ज्यान से देखिए इसका जवाब देने का प्रयाज करेंगे सभी चात्र सभी स्टुडेंट जितने भी स्टुडेंट चात्र हमारे आंसर देने का प्रयाज कीजिए ठीक है क्या आंसर होगा आंसर दीजिए इसका ठीक है तो जिन चात्रों को इसका जवाब नहीं पता होगा पिछली क्लास को जरूर आप देखेगा यह स्वराज पार्टी संबंदित है देख लेते हम गांधी जी द्वारा असयों गांदोलन वापस लिना स्वराज पार्टी संबंदित काउंसिलियों के प्रवेस में उन्हें काम न करने देकर 19-19 के भारत ससी नियम का उच्छेदन करना बिटिस सरकार द्वारा दमन भारतियों द्वारा आसाई की अनुमती उन्हें प्रसाजन का अनुभाव प्राप्त करना देखें पहला एक कारण था स्वराज पार्टी के बनने का वह यही था कि असयों गांदोलन को गांधी जी ने जो अचानक से वापस लिया इस कारण से ही यहाँ पर चितरजन दास मोतिलाल नहरू ने अपनी अलग एक पार्टी बना लिए ठीक काउंसिलों में प्रवेस करन काउंसिल विदान सवा चुराओं में भाग लेना या उनके उद्देशों में सामिल था साथी साथ मैंने बताया था कि यहाँ पर जब यह विदान सवा में भाग लेंगे तो यहाँ पर विदान सवा में जो कार्या हो रहे हैं उसे बाधित करेंगे यह भी इनका लेने नहीं गए हैं वहाँ पर उकारिय बाधित करने गए मतलब आपका option number B correct होगा 1 and 2 और question देख लेते हैं निमनलिकित घटनाओं को सही काला नुकरम में जमाईए सही sequence में जमाईए बताईए क्या होगा सबसे पहले क्या हुआ था और बाद में क्या हुआ था इसके बारे मताईए ठीक है सबसे पहले और बाद में क्या हुआ उसके बारे मताईए फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे ठीक चलिए बताईए क्या क्या हुआ था सभी चात्रों को प्रशन देखना है और जवाब देना है कमेंट सक्षन में मैं सभी के कमेंट पढ़ता हूँ और वहाँ से मुझे पता चलता है कि इतने चात्र सीरस्री पढ़ रहे हैं और तयारी कर रहे हैं याद रखें जो तयारी आप कर रहे हैं ये आपके लिए और जितने आपके जितने भी एक्जाम आने वाले हैं और सहकारिता और इस सब की भी जो तयारी कर रहे हैं उसके लिए भी काम आएगा और साथ ही साथ हम जो CGPC की जो चाह रहेएं कि CGPC PILIMS की जो तयारी करना है उसके लिए आपके लिए इंपोर्टेंट है तो आप ध्यान से सबी प्रश्मे को हल कीज में जलियावाला बाग वर्द्स 1919 की घटना है बाल गंगदर तिलक की डैथ हुई थी एक अगस 1920 को ठीक है तो इसमें कौन से सही होगा बताइए करम में जम आई है सबसे पहले क्या होना चीए आपका लगनाव समझाथा दूसरे करम में आपका आएगा जलियावाला बाग और तिसरे करम में 1920 फिर 1923 यानि हमारा जो करम जम रहा है वह है एक तीन चार देख लेते हैं एक तीन चार और दो तो आपसा नंबर सी इस करेंट एक तीन चार दो क्लियर है तो इस प्रकार से आप याद रखेगा ऐसे घटनाओं को करम में जमाने को जब भी पूछा जाए तो आपको ध्यान से question solve करना है ठीक चलिए अगला देखिए अगला बताईए Simon Commission के आने के विरुद्ध में भारती जनान दोलन क्यों हुआ ठीक है क्यों हुआ इसके बारे मताईए Simon Commission का क्यों विरुद्ध किया जा रहा था इसके बारे मताईए क्या होगा इसके बारे ठीक है ब कोट के बारे मैंने बताया था कि वर्श ninth 98 में साइमन कमिसन जो है भारत आया था हूँ अकर देखे तो को पूछ रहा था कि साइमान आयोक के विरोध में जन अम्द bipartisan क्यों हुआ द immortality साइमान आयोक कर देश से में अधिरियां बना था वो कार्वाही का पुन रख्षन कभी नी चाहते था ऐसा कुछ ही नहीं है ठीक है तो साइमन कमिशन ने प्रांतों में द्विशासन की समापती इसकी भी बात वहाँ पर नहीं थी तो याद रखेगा विरोत करने का में प्रॉब्लम में इसू था वया था कि भारती सदस्य भारती सदस्य ना हो मैंने बताया था साइमन कमिशन में साथ मैंनमर जो हैं ये साथों के साथों क्या हैं अंग्रेज हैं बिटी सर्स हैं और इसी बात का विरोत किया जा रहा है कि साथ अंग्रेज क्यों रखे गए इस साथों में कोई ने को एक भारती तो सम रख सकते थे आप क्या भारतियों क अगले देखे लाला लाजपत्राय घायल हुए थे किस समय घायल हुए थे बताईए लाला लाजपत्राय घायल हुए थे बताईए कब घायल हुए थे किस समय घायल हुए क्लियर है तो यहाँ पर आपको जैसे पता है कि साइमन आयोग साइमन कमिसन के विरोध में यहाँ पर लाला राजपत राय को लाहोर में लाठी पड़ी और लाठी पड़ने से इनकी मृत्यू या डैथ हो गई ठीक है चलिए चलिए इस कोश्चन का अंसर बताईए कॉंग्रेश दल की उग्रसाखा जिसके एक प्रमुख नेता थे जवाहल नहरू और उन्हों ने एक पार्टी बनाई थी Independence for India League की सापना की वह किसके विरोध में थी किसको विरोध में थी είναι सब बातें जितने भी आप प्रेशन सौल कर रहे हैं सब के बादे मैं आपको बताया है बताइए यहा किसके विरोध में बनी थी किसके विरोध में ठीक है तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ था नहरू रिपोर्ट के विरोध में नहरू रिपोर्ट के विरोध में जवालन नहरू ने इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीक की सापना है याद है मैंने बताया था आपको कि जवालन नहरू जो है न नहरू रिपोर्ट में मोतिलन नहरू के द्वारा जो नहरू रिपोर्ट मनाए गए थी उसमें डॉमिनियन स्टेटस वाली जो बात थी अपनी सिख सराज की जो बात थी उसका नहरू जी ने जवाहलन नहरू जी ने अपने ही पिता का विरोध किया था और उन्होंने अपनी का अलग पार्टी बनाई इंडिपेंडेंस पॉर इंडिया लीग बनाई क्लियर है तो याद रखिएगा नहरु रिपोर्ट के विरोध में ठीक चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं आगे जब हम बढ़े हैं तो हमको जैसे जानकारी हो चुकिए हम दो गोल में सम्मिलन पढ़ लिये हैं अब दो गोल में सम्मिलन होने के पस्चाथ क्या घटना होगा लंदन से गांधी जी वापस आ गए उनकी एक नाराजगी थी कि सामपरदाइक निर्वाचन जो आपका हो रहा है दलितों के लिए जो दिया जा रह और भारत में आने के बाद उन्होंने एक और आंदोलन की शुरुवात की जी से हम क्या कहेंगे दृतिय सविनय अवग्या आंदोलन की शुरुवात की दृतिय सविनय अवग्या आंदोलन की शुरुवात या वर्ष दिसंबर 1931 में करेंगे और सविनय अवग्या आंदोलन की सुरुवात करते ही कुछ दिनों के पश्चार कुछ दिनों के पश्चार की गांदी जी की फिर से चार जाँले 1932 तक गांदी जी की इन गिर기फतारी हो जाएगा ठीक है गांधी जी इस समय गिरफतार हो जाएंगे ठीक है ध्यान अब देखिए गांधी जी जेल में थे फिर से दूती समीना वग्जा अंदोलन के पश्चा और इस समय अंग्रेजों ने या बिटिस गौर्वर्मेंट ने जो डिमांड थी सेकंड गोल में सम्मिलन के समय उसे डिमांड में जो पितक नीरवाचन की बात थी उसे स्विकार कर लिया उसे स्विकार कर लिया और अब जो है एक सामप्रदाइक नीरणय दिया गया सामप्रदाइक नीरणय या सामप्रदाइक पंचाड की घोष्टना की गई जिसे हम कहते हैं कॉमिनल अवार्ड या मैकडॉनल अवार्ड क्लियर है कॉमिनल अवार्ड भी कहा जाता है तो संप्रदाइक पंचाट की जो घोश्टा हुई वह हुई 16 अगस 1932 को और यह घोश्टा करने वाले थे रैमजे मैकडॉनल्ड यादा रहा है रैमजे मैकडॉनल्ड के द्वारा यह घोश्टा की गई संप्रदाइक पंचाट की इस संप्रदाइक पंचाट के रुशार कहा आ गया कि अब जो है मुस्लिम सिख वह इसाईयों के साथ साथ इसाईयों के साथ साथ दलितों को भी दलितों को प्रिथक निर्वाचन दलितों को सेपरेट इलेक्टोरेट प्रिथक निर्वाचन का अधिकार दिया जाएगा साथ साथ इसाथ इनके लिए अब दलितों के लिए अठतर सीट आरक्षित रखी जाएगी रिजर्व रखी जाएगी 78 अठतर सीट यहाँ पर उनके लिए रिजर्व रखी जाएगी क्लियर यहाँ तक बाते समझ में आई सामरदाइक पंचाट में कहीं न कहीं जो दिती गोल में समिलन में जुम्बांग की गई थी उसे स्विकार कर लिए गया और सामरदाइक पंचाट की घोशना की गई अब समझे लेखे जितना भी पॉइंट में बता रहा हूँ तो यहाँ पर मैंने बताया कि समरदाइक पंचाट की घोशना कर दी गई और समरदाइक पंचाट की घोशना के समय गांधी जी कहां है जेल में और जेल कौन सी जेल जहाँ पर मुन्ना भाई को रखा गया मुन्ना भाई को संजदत और संजदत को कहा रखा गया था यर्वदा जेल में यर्वदा जेल में तो गांधी जी पूरे के यर्वदा जेल में उस समय थे जब सम्रदाइक पंचाट की घोशना की गए जैसे ही गां हंगर श्ट्राइक कर देगे और भूकर्ताल करने के पश्चान अब गांधी जी को यहां पर इनके जो भूकर्ताल चल रही है उसे रोकने के प्रयास करने के लिए यहां पर एक और समझाओता होगा जिसे हम कहेंगे क्या पूना समझाओता तो समझते हैं पूने समझाते हुआ पूना पैक या पूना समझाता पूना पैक या पूना समझाता जो होगा 24 सितंबर 1932 24 सितंबर 1932 ठेक ध्यान दिजेगा यह समझाता जो होगा गांधी जी वा बी आर अमबेटकर जी के बीच होगा बाते समझ में आ रही है कि पूना समझाता जो है पूने में यरुदा जेल में गांधी जी जब थे तो उनके रहते हुए उनसे मिलने आएंगे बी आर अमबेटकर जी और गांधी जी को आमने सामने बिठाया जाएगा और दोनों में चर्चा होंगी और चर्चा होने के बाद मामला सुलजाया जाएगा अब जो यहाँ पर दलितों के लिए जो पृथक चुनाओं के जो बात की गई थी सामदाय पंचाट में उसे निरस्त करके उसे निरस्त करके पृथक निर्वाचन के इस्थान पर इस्थान पर संयुक्त निर्वाचन की बात कही गई संयुक्त निर्वाचन प्रिथक निर्वाचन की स्थान पर संयुक्त निर्वाचन जॉइंट इलेक्टोरेट की बात कही जॉइंट ठीक है ध्यान अखेंगे जॉइंट इलेक्टोरेट की बात कहींगे ठीक अब यहाँ पर प्रिथक निर्वाचन है उसे हटा देते हैं हम लोग और यहाँ पर जो दलितों के लिए जो रिजर्व सीट है आरक्षित सीट है उस आरक्षित सीटों को हम बढ़ा देते हैं आरक्षित सीटों को हम बढ़ा देते हैं ठेक तो यहां पर गांदी जी ने जो मौसादा दिया था उसमें उन्हें ने कहा कि प्रांतों में प्रॉविंस में हम क्या करते हैं आपके लिए है ना अठतर जो सीट थी अठतर सीट से बढ़ा कर हम 148 सीट कर देते हैं इसके अलावा केंदर में केंदर में आपके लिए केंदर में आपके लिए लगभग 18% आरच्छित सीट रखी जाएगे केंदर में 8% 18% आरच्छित सीट आपके लिए कर दी जाएगे और इस प्रकार सहिंत निर्वाचन में बदल कर यह समझाता किया गया क्लियर है यहां तक पॉइंट आपको ठीक तो यह क्या था गुना सम्झाता जो 24 सितंबर 1932 को हुआ ठीक अब यह सम्झाता जब हुआ उसके कुछ समय पसार त्रितिय गोल में सम्मिलन हुआ सम्मिलन हुआ और रितिय गोल में सम्मिलन होगा 17 नवबर 1932 को इस थान वही अध़क्छ वही ठीक है रेमजे में अध़क्छ है ठीक है रेमजे मेंगर अध़क्छ की रूप में आपको दिखे रहे हैं ठीक अब यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा इस सम्मिलन अब आखरी एक सम्मिलन है और सामन रिपोर्ट पर पूरी चर्चा हो गई पूरी चर्चा हो गई इस तिसरे राउंड टेबल कॉंफेंस में याद रखेंगा गांधी जी फिर से सामिल नहीं हुए ना कॉंग्रेस के बड़े निता सामिल ठीक इस इसको आप ध्यान रखेंगा और इस सम्मिलन के अनुसार अब एक यहाँ पर फाइनल रिपोर्ट तयार की गई इसे रिपोर्ट में कहा गया कि अब जो है अब जो है आगे चल कर हमें एक ड्राफ्ट पूरा तयार करने वाले है और वही draft final होगा जो आगे चल कर कहलाएगा भारत सासन अधिनियम 1935 क्या कहलाएगा भारत सासन अधिनियम 1935 यह इसी गोल में सम्मिलन का परिणाम था ठीक है तो याद रखेगा इस गोल में सम्मिलन में एक परिणाम निकला और वो परिणाम था भारत सासन अधिनियम 1935 1935 इंडियन गवर्मेंट एक इंडियन गवर्मेंट एक 1935 ठेक 1935 इसी के अधार पर अब आगे की प्रक्रिया होंगी जो तीसरे गोल में सम्मिलन के परिणाम के रूप में हमें अब आगे देखने को मिलेगा चली तो यहाँ पर हमने देख लिया तीसरे गोल में सम्मिलन को और ये सब जो घटनाय चल दी हैं 30, 31, 32 1931, 32 तक की ए घटाय हैं अब आगे क्या होता है उससे समझें घटनाकरम को जब हम आगे बढ़ाएं गांधीजी का यूग चल रहा है गांधीजी के टाइं पिरेट को हम आगे बढ़ाएं तो 1935 के अनुसार अब भारत सासान अधिनियम 1935 के अनुसार भारत में चुनाओ कराये जाने थे और भारत में जो चुनाओं होंगे वह होंगे पहले आम चुनाओं वह होंगे 1937 में ठेक है तो याद रखेगा वर्स 1937 में प्रथम आम चुनाओं हुए ठेक इस इलेक्षन की अगर मैं बात करूँ तो यह जो इलेक्षन है हमें इस इलेक्षन में हमें कॉंग्रेज जो है एक बड़े दल के रूप में हमको नजर आएगी तो उस समय भारत के जितने भी मातपूर्ण प्रांथ थे उसमें कॉंग्रेज को सबसे ज़्यादा जीत हासिल हुई थी 1937 वाले इलेक्षन में ध्यान से देखिए यहां पर जो आपको ब्लू कलर के यहां पर दिख रहे हैं वो है इंडियानेशनल कॉंग्रेज के इस्थान जहां जहां पर कॉंग्रेज ने जीत हासिल की थे ध्यान से देखिए 1937 के चुनाओं के परिणाम का समय है ठीक है इसके विधान सभाज चुनाओं में विधान मंदल चुनाओं में कॉंग्रेज को 11 में से 11 में से 5 प्रांतों में जीत हासिल हुई ग्यारा में से 5 प्रांतों में जीत हासिल हुई और आगे चल कर कुछ पार्टि के साथ जब गड़बंदन हुआ तब यह टोटल 8 हुगई तो टोटल आप मांगे चलिए कॉंग्रेज को इंडियनेशनल कॉंग्रेज को आठ इस्थानों पर आठ प्रांतों में जीत हासिल हुई जिसमें हमारा मद्य प्रांत भी सामिल था याद रखेगा मद्य प्रांत और सबसे ज़्यादा जो बहुमत मिला था मैजोर्टी मिली थी वो बहुमत भी मद्य प्रांत में ही मिला था ठेक तो यहाँ आपके लिए प्रश्न है जो 1937 का मद्य प्रांत का जो चुना हुआ उसमें मद्य प्रांत के मुख्य मंतरी कौन बने और वो मुख्य मंतरी कौन थे जीनों ने इस्तिफा दिया उसके बारे मिँ बताएंगे यहाँ पर दो घटनाएं मैंने पूछा कि 1937 का जब चुना हुआ तो वहाँ पर मुख्यमंद्री कौन बने और कौन इस्तिफा देने के पश्चाद मुख्यमंद्री बना दोनों नामा बताईएं इसके अलावा भी और जुड़ी हुए घटनाओं को आप वहाँ पर कनेक्ट करके बता सकते हैं सक्षन में जरू बताईएगा ठीक है तो यह क्या हुआ 1937 का चुना हुआ जिसमें कॉंग्रेस को बहुत बड़ी एक विसाल बहुमत 11 में से करीबन आठ पांतों में उन्होंने अपनी सरकार बना ली आठ पांतों में जिसमें आपका विसेश रहेगा मद्यपरांथ सेंटर प्रोविंस विसेश उरुप से आपको सेंटर प्रोविंस देखने मिलेगा सेंटर प्रोविंस मद्यपरांथ मद्यपरांथ के लावा सेयुक्त प् औरियार है औरिजा है बॉंबे है मदरास है य्ये सब पूरे छेतरों में इनको बहुंवद मिली थी ये सब मिजोर्टी वाले छेतर है इसके यावा हसाम topics के भी छेतर बंगलाल हसाम मादी के छेतर में भी बहुमत इनको अच्छा खासा देखने को मिला ठीक चलिए अब 1937 के चुनाओं के पश्चाद ठीक दो साल मातर दो साल 1937, 38 और 49 मातर दो साल इनकी सरकार चल पाई और दो साल के पश्चाद कॉंग्रेस के मंद्री मंडल के सभी सदस्यों ने इस्तिफा दिया अब आप बोलेंगे सर इतनी अच्छे सरकार बन गई तो सरकार को इस्तिफा देने का कारण क्या था तो कारण यह था कि उस समय द्विती विश्चिद्ध सेकंड वर्ल्ड वार की सुरवात हुई वर्स 1939 में 1949 में जो भी छात्र जुड़े हुए है यह जो गटना करम चल रहे हैं उसे आप ध्यान से समझे तो वर्स 1949 में द्विती विश्चिद्ध साम की सुरवात हुई और उसे युद्ध में युद्ध में ब्रिटिस गॉर्मेंट ने कॉंग्रेस के चुने हुए प्रतिनिधियों से मंत्रियों से बिना सलाब मसूरे के बिना सलाब मसूरे के इन्हें पुरे भारतियों को युद्ध में सामिल करने की बात कह दी भारतियों को युद्ध में सामिल हूने को कर दिया किसे ने? अंग्रेजों ने देखे, आपने गौश्मेंट बना लिया तो कम सख़़वर्नेंट के मुख्य मंत्रियों उसे आट प्रांतर में कॉंग्रेस की बी मंत्री है तो कम सख़़व इतना तो बनता है कि आप पूछे उन से पूछे कि भाई भारती सामिल होना चाहते हैं कि नहीं युद्धम कम से कम इतनी बात तो पूछी नहीं चाहिए परन्तु यहाँ पर कॉंग्रेस से कॉंग्रेस से बिना सलाह लिए without advice यहाँ पर उन्हें सामिल करवा दिया और इसी बात का विरोध दरज करवाते हुए कॉंग्रेस के मंतरी मंडल के सभी सदस्युने इस्तिफा दे दिया इस्तिफा दिया तो यह बात थी वर्स 1949 1939 में उन्हें इस्तिफा दिया था और एक दिन था याद रखेगा एक विशेज दिन 22 दिसंबर 1949 1949 के दिन कॉंग्रेस के मंत्री मंडलों के दौरा जब इस्तिफात दे दिया गया था तो इस दिन को विशेश रूप से मुसलिम लीग के दौरा सेलिबरेट किया गया किसके दौरा मुसलिम लीग के दौरा याद रखे मुसलिम लीग के दौरा सेलिबरेट किया गया और मुसलि मुचिलिम लीक को कही पर भंवत नहीं मिला थह, तो मुचिलिम लीक इस बाट से खुशिɪक कांग्रिच्छ s ke Ayols Ma Cherry слово Mandal ने इस्तिफा दे दिया है, और आज हमें क्या मिल गई है मुक्ति मिल गई है, तो मुक्ति, दिवसके रूप में मुसिलिम लीक ने इस दिन को celebrate किया ज्याद रखेंगे किया सेलिबेट किया Muslim League ने मुक्ती दिवस के रूप में इसे सेलिबेट किया 22 दिसम्बर 1939 को Muslim League के दोरा यहां मुक्ती दिवस के रूप में सेलिबेट किया गिए ठीक गटनागरम समझ मैं 1937 का चुना हुआ कॉंग्रेस को बहुमत प्राप्त हुआ दो साल सरकार चल पाई और दो साल के बाद 1939 में इसी सरकार को इस्तिफा देना पड़ा क्योंकि Second World War चालू हो गया था और Second World War में यहाँ पर कॉंग्रेस से कोई भी सलाह नहीं ली गए British Government के द्वारा इसी कारण से इस्तिफा हुआ और एक मुक्ती दिवस यहाँ पर मनाएंगे समझ में आरी बाते ध्यान समझते जाएए हम लोग 1939 तक पहुँच चुके हैं अब अगला घटना क्या होता है उसे देखिए ठीक है उसको देखने से पहले कुछ questions solve कर लेते हैं फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे ठीक बताईए दांडी आतरा के साथ निम्नलिकित में से क्या प्रारम हुआ था दांडी आतरा के साथ कौन सांदोलन प्रारम हुआ था इसके बारे में बताईए सभी बताईएंगे कौन सांदोलन प्रारम हुआ था इसके साथ सभी बताईएंगे इसका जवाब क्या होगा किसके साथ क्या चालो हुआ ठीक तो यहाँ पर देखिए दांडी आतरा के साथ निम्नलिकित में से अगर बात करें तो उसके साथ ही साथ सभी न अवग्या आंदोलन सीविल दीस ओबिडेंस मुमेंट के सुरवात भी थी मैंने आपको बताया था 6 अप्रेल 6 अप्रेल 1930 के दिन सुरवात होगी सभी न अवग्या आंदोलन की दांडी आतरा के साथ अगला प्रशन देखिए इसका जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी इस्टुडेंट यहाँ पर ध्यान से पढ़ेंगे और इसका जवाब देंगे ठीक है इसका जवाब देने का प्रयास करें सभी जितने भी इस्टुडेंट जुड़े हुए इसका जवाब दें क्या होगा द्यान से पढ़िए द्यान से पढ़ेंगे बताएंगे इसका अंसर क्या होगा तो यहाँ पर देखे महात्मा गांधी द्वारा नमक आंदोलन वर्स 1920 में चलाया गया था ठीक है इसके लावा महात्मा गांधी का उद्देश गरीबों को नमक मुफ्त दिलाना ऐसा कुछ है क्या देखे बताईए महात्मा गांधी के द्वारा नमक आंदोलन वर्स 1920 में चलाया गया क्या और महात्मा गांधी का उद्देश से क्या गरीबों को नमुफ्त ये दिलाना था कौन से सही है इसको बताईए ध्यान से ठीक है बताईए ध्यान से पढ़िए अच्छा कोश्चन है आप पूरे पॉइंट को यहाँ पर ध्यान से देखिए और बताईए तो यहाँ पर अगर हम देखे तो गांधी जी के द्वारा नमक आंदोलन वर्स 1920 में नहीं 1930 में चलाया गया कथन गलत है गांधी जी का कोई उद्देश है था क्या नमक फ्री में बाटना तो वो भी गलत है यानि A और R दोनों के दोनों क्या है गलत है यहाँ पर कोई उद्देश ऐसा नहीं था ठीक अगर देखें सविना वग्या अंदोलन के संदर में निर्म लिखित कौन से कथन सत्य है महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में सजा नहीं दी गए थी मदन, मोहन, मालवी, देवदास, गांधी और केम, मुंसी को नमक कानून तोड़ने पर सजा दी गए थी कौन सा सही आंसर बताईए कौन सा सही आंसर इसके बारे में बताईए ठीक है सही आंसर सही जवाब को बताईए कौन सा इसमें सही कौन सा इसमें सहीं है बताई तो यहाँ पर देखे महात्मा गांधी को महात्मा गांधी को नमक कानून तोड़ने के विरोध में सजा नहीं दी गई थी ठीक है यह बात गलत है ठीक गांधी जी ने यहाँ पर जब नमक कानून तोड़ा तो उसकी विरोध में सजा उस समय नही दी गई थी तुरंद उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई थी बहुत बाद में उनकी गिरफ्तारी थी तुरंद गिरफ्तारी नहीं हुई थी इसके लाव मदन मोहन मालवी देवदाज गांधी के मुलसी नमक कानूर तोने पर सज़ा दी गई थी ये बात सहीं है तो यहां आपका option option 1 incorrect है और second correct है इसका अप्सान नमबर भी आपका सहीं जवाब होगा ठीक अगला देखें गड़वाल रेजिमेंट के सैनिको ने प्रदसन कारियों पर गोली चलाने से इंकार कर दिया था ये कौन से समय की बात की जारी देखें गड़वाल रेजिमेंट की बात कर रहा है और सैनिकों ने प्रदसन कारियों पर गोली चलाने से इंकार कर दिया यह बात थी भारत छोड़ो आंदोलन की अभी हम पढ़ेंगा आगे भारत छोड़ो आंदोलन तो यहां पर मैं बता दिना चाहूं भारत छोड़ो आंदोलन में चाहते हैं तो आप अपनी देश भक्ती दिखाते हुए जो आंदोलनकारी है उन पर गोलिया ना चलाए और आप इस प्रकार से आपको जौब छोड़ने की जुरत नहीं देखें यहाँ पर भारत छोड़ा अंदोलन में जौब छोड़ने की बात नहीं होगी भारत छोड़ा अंदोलन में अलग बात रहती है तो वहाँ पर उन्होंने कहा था कि आप अपने सेवा में कारिय में रहते हुए कारिय में रहते हुए आप अंदोलन के समर्थन कीजे और अंदोलन के समर्थन रेजिमेंट के लोगों ने गड़वाल रेजिमेंट के सेनिकों ने कैसे किया क प्रदर्शन कारियों पर गोली चलाने की जब इनको कहा गया तो उन्होंने गोलिया नहीं चलाई और एक प्रकार का उन्होंने क्या दिखाया यहाँ पर गांधी जी की प्रती समर्थन भी दिखाया और आंदोलन के कारियों के प्रती भी इनका समर्थन रहा तो यह क्या था भ प्रश्णों को हम देखते चलेंगे साथी साथ और जो चीजें घटना हैं जो हो रही हैं उसे भी इंसिडेंट को भी हम लोग देखते बढ़ रहें ठीक है आप साथी साथ जुड़े रहें अब हम बात करेंगे मुस्लिम लीग के अधिवेशन की मुस्लिम लीग मुस्लिम लीग का लाहोर अधिवेशन लाहोर अधिवेशन मुस्लिम लीग का लाहोर अधिवेशन और यह होगा 23 मार्च 1940 को ठीक 23 मार्च 1940 को अब देखिए यहाँ पर होता क्या है यह बात 1940 की है परंतु इसका जो संबंध है इस अधिवेशन में जो होगा उसका संबंध है आपको पीछे मिलेगा अब समझे यहाँ पर होता क्या है मुहमद अली जिन्ना एक अलग पाकिस्तान दो राष्ट की फॉर्मूले को टू नेसन थेवरी को आगे बढ़ाना चाहते हैं और इनके दोरा विशेश उरुप से इस समय पाकिस्तान की मांग की गई पाकिस्तान की मांग की गई ठीक अब यह जो पाकिस्तान की मांग है यह अचानक नहीं हुए इसके पहले मुहमद इकबाल ने मुहमद इकबाल ने पहले मुस्लिम लिग के अधिवेशन में दो राष्ट की बात कह दी थी दो राष्ट दो राष्ट मतलब एक मुस्लिमों के लिए अलग एक दे सोना चीए यह बात मुहमद इकबाल ने वर्स 1930 में कह दी थी पहली ठीक जिसे आगे चल कर कैमरी जूरी सर्टी में पढ़ने वाले चौधरी रहमत अली ने चौधरी रहमत अली ने वर्स 1933 में वर्स 1933 में नाउ और नैवर अभी नहीं तो कभी नहीं इस नाम की पुस्तक में एक सब्द को एक सब्द का जिक्र करते हैं और सब्द से वो बताने का प्रयास करते हैं कि एक मुस्लिमों का देस कैसा होना चीए उसे बताते हैं और पहली बार चौधरी रहमत अली के दौरा पाकिस्तान सब्द का प्रयोक के जाते हैं पाकिस्तान पहली बार इस समय हुआ थे ठीक और ये कहते क्या है कि पाकिस्तान में क्या क्या होना चीए तो ये पी से बोलेंगे क्या पंजाब की पाकिस्तान में क्या आना चीए पंजाब का छेतर आना चीए इसके लावा एसे क्या बोलेंगे अफगानिस्तान कहेंगे क्या कहेंगे एसे अफगानिस्तान कहेंगे के से बात करेंगे कस्मीर की के से बात करेंगे कस्मीर की इसके अलावा आई से यहाँ पर यह साइलेंट है इसके अलावा एस से हम कहेंगे सिंद सिंद के छेतर की बात करेंगे ठीक है ध्यान से देखते जाएए कौन-कौन से छेतर आ गया पंजाब, अफगानिस्तान, कस्मीर और सिंद इसके लावा लाश्ट का जो सब्द है ये तान इसका अर्थ है बलुचिस्तान बलुचिस्तान क्लियर है इतने सभी छेतरों को मिला कर इतने जो छेतर हैं से मिला कर बलुचिस्तान पंजाब, अफगानिस्तान कस्मीर सिंद को मिला कर क्या बनना चीए पाकिस्तान बनना चीए ये बात कही थी किसने चौधरी रहमत अली ने वर्स 1937 में कह दी ठेक अब यही पाकिस्तान सब्द आगे चल कर अब मौमद अली जिन्ना के द्वारा अधिवेशन जो होगा लाहौर का अधिवेशन मुसलिम लिख का है कॉंग्रेस का नहीं है कॉंग्रेस के अधिवेशन में डिमांड की जाएगी कि हमारे लिए एक अलग एक देश होना चीए और वो क्या होना चीए पाकिस्तान ठीक तो याद रखेगा वर्स 1940 की घटना है और इसके बाद इसी को विशेश रूप से याद रखने के लिए इनके द्वारा ही हर 23 मार्च 1943 को कि दिन से इनके द्वारा ही पाकिस्तान दिवस मनाया जाता है इसको भी आप याद रखे चलिए अब हम आगे बढ़ें तो वर्स 1940 की चर्चा हो रही है तो वर्स 1940 में दो घटनाएं होती है एक होता है एक घटना जिसे हम कहेंगे लीन लीथिगो प्रस्ताव लीन लीथिगो प्रपोजल या प्रस्ताव जिसे लाया जाता है आठ अगस्त 1940 को क्योंकि या अगस्त के माह में आया था इस कारण से इसे अगस्त प्रस्ताव कहा जाता है अगस्त प्रस्ताव कहा जाता है ठीक अब ध्यान समझ यह जो बाते में बता रहा हूँ लिल लिथिको जो है उस समय के ततकाली में वाइसराय होते हैं जिनका नाम होता है लौड लिल लिथिको लिल लिथिको को उस समय ब्रिटिस सरकार कहती है कि आप Congress Party से Congress के लोगों से बात कीजे और युद्ध में भारतियों से समर्थन लेने के लिए और Congress से समर्थन लेने की आपको यहाँ पर बात करनी होगे तो युद्ध में भारती कैसे सामिल होगे इंडियन्स कैसे सामिल होगे इसकी जब बात आई तो यहाँ पर विशेश रूप से एक प्रस्ताव रखने की बात हुए कि चलिए इनकी कुछ जो डिमांड है उस पर ही हम क्या कर लें चर्चा कर लें उस पर ही क्या कर लें हम चर्चा कर लें और उसे प्रस्ताव में रखें तो वह प्रस्ताव बनाते हुए लिन लिथी को जो है आठ अगस्त को कॉंग्रिस पार्टी की सामने एक प्रपोजल रखता है जिसमें इनके द्वारा कहा जाता है कि युद्ध के पश्चाथ आपको आपनिवेसिक स्वराज दिया जाएगा आपनिवेसिक स्वराज दिये जाने की बात कहेंगी साथी साथ कहा गया कि एक युद्ध सलाकार समीती भी बनाएगी ठीक है वार एडवाईजरिक कमिटी एक युद्ध सलाकार समीती भी हम बनाएगी यह बात प्रपोजल में रखा गया युद्ध सलाकार समीती की बात वाई सराई की जो काउंसिल है वाई सराई की जो कारकार्णी है वाई सराई की कारकार्णी का विस्तार भी किया जाएगा वाई सराई की कारकार्णी का विस्तार करने की भी बात कहीं जिसमें यह निकल कर आया कि वाई सराई की कारकार्णी का विस्तार तो ठीक है युद्ध सलाकर समीती भी ठीक है परन्तु आपनिवेसिक सुराज वाली बात जो है ये गलत है कॉंग्रेस पार्टी ने सीरे से इसे नकार दिया और कहा कि हमने तो पहले ही आपको कह दिया है हमको चाहिए तो completely independence पूर्ण सुराज चाहिए ये बात हमने पहले कह दिया है और इसी बात को कहते हुए यह प्रपोजल को नकार दिया गया और यह प्रपोजल फेल हो गया और इसी प्रपोजल के पस्चाथ हमें देखने को मिलेगा एक सत्यागरा जिसे हम कहते हैं व्यक्तिगत सत्यागरा क्या कहते हैं हम इसे इंडिविजियल सत्यागरा व्यक्तिगत सत्यागरा जो होगा 17 अक्टुबर 1940 के दिन जिसके सुरात होगी 17 अक्टुबर 1940 के दिन ठीक इसमें एक नारा भी दिया जाएगा जिसको आप याद रखेंगे इसमें एक नारा दिया जाएगा दिल्ली चलो ठीक दिल्ली चलों का एक नारा भी दिया जाएगा दिल्ली चलों का नारा दिया जाएगा साथी साथ इसमें सत्याग्रा की जो सुर्वात है इस बार गांधी जी कहेंगे कि इस बार मैं कोई नित्ति तो नहीं करूंगा आपको अपने ही छेत्र में इससे सत्याग्रह की सुर्वात करनी होगे और अपने इस छेत्र में आप व्यक्तिगत रूप से इसमें जुड़ेंगे तो हमको देखने को मिलते है प्रथम सत्याग्रही जो इससे व्यक्तिगत सत्याग्रह की सुर्वात करेंगे वो प्रथम सत्याग्रही होंगे प्रथम सत्याग्रही जिनका नाम था विनोवा भावे विनोवा भावे प्रथम सत्याग्रही कौन होंगे विनोवा भावे होंगे इसके लावा आपको पूछा जाता है कि द्वितिय सत्याग्रही कौन होंगे तो द्यूतिय सत्याग्रही की जब बात निकल कर आती है तो विनुवा भावे के बाद वो सत्याग्रही होंगे जवाहलाल नहरू जवाहलाल नहरू जो इस सत्याग्रह में सामिल थे तो दो सत्याग्रह के नाम याद रखेंगे विनोवा भावे और जवाहलना गहरूद क्या आप कमेंट सक्षन में बता सकते हैं विनोवा भावे ने सत्यागर की सुरुवात कहां से की थी विनोवा भावे ने यह पूछा जाता है आप बताएंगे कमेंट सेक्षन में विनवा भावई ने सत्यागर की सुरुवात कहां से की थी ठीक चलिए अब यहाँ पर दो सत्यागर यहाँ पर जो सत्यागर हुआ व्यक्तिगा सत्यागर उसके पस्चाद अंग्रेजों की स्थिति क्या थी उसे आप देखें अब हम आते हैं वर्स 1942 में वर्स 1942 में हमको देखने को मिलता है कि अंग्रेजों के उपर ब्रिटिस गौवर्मेंट के उपर दबाव बढ़ता जा रहा है अमरीका फ्रांस जो स्वतंद्र देश है वो देश कहे रहे हैं पुष ऑपनिविसिक छेतर है ब्रिटेन के ब्रिटिस गवर्मेंट के जितने भी ऑपनिविसिक छेतर है उन्हें आप जल्दी से जल्दी क्या कीजिए आजाद कीजिए इस परकार का दबाव है यही 1942 का समय है जब इंडियन नेशनल आर्मी बनती है और जापानियों के दोरा मियमार की तरफ से भारत में एंटर करने का प्रयास किया जा रहा था ठीक दिरे दिरे आजाद इन फौज भी आगे बढ़ रही है और इन पर दबाओ क्या है बढ़ता ही जा रहा है अब एक और प्रियास करेंगे। एक और प्रियास किया जाएगा। यहां पर और प्रियास ये होगा कि एक और मिशन भीजा जाएगा। वैसे लिलनीथी को प्रस्ताव भीजा गया वैसे अब इस्ट्रेफर क्रिप्स की अद्धक्चता में एक मिशन भीजा जाएगा जिसको हम कहेंगे क्या क्रिप्स मिशन क्या कहेंगे क्रिप्स मिशन कहेंगे तो यहां पर अब एक और मिशन आएगा इसे हम कहेंगे क्रिप्स 23 मार्च 1942 को 1942 को ठीक है इसके अधर्चता करेंगे Stafford Creeps इसके अधर्चता कौन करेंगे Stafford Creeps करेंगे ठीक अब यहाँ पर क्या बात होती है बात वही रही ली अगस्त प्रफूसर वाली जो बात है अगस्त प्रस्ताओ यानि की जो बात कही गई थी वही बात को दोराएगी यहाँ पर भी कहा गया कि युद्ध के पश्चाद भारत को एक संग बना दी जाएगा एक यूनियन बना दी जाएगा ठीक है युद्ध के पश्चाद आपको अपने इसिक सुराज दिये जाएगा फिर से वही बात दुहरा दी गए एक सम्मिधान निमाती सभा after war कौन सा युद्ध की बात कर रहा हूँ मैं आपको समझ में आ रहा है मैं duty विस विद्ध की बात कर रहा हूँ second world war जो चल रहा है उस second world war के बात देने की बात कही जा रही अभी ततकाल में कुछ नहीं मिलने वाला क्रिप्समिसन भी यही बात बोर रहा है कि आपको जो भी मिलेगा युद्ध के पस्चाथ मिलेगा तो यहां क्या कहा गया important point को ध्यान रखे यहां पर दो बात कहीए कि युद्ध के पस्चाथ आपको अपनी इसिक स्वराज और दूसरा युद्ध के पस्चाथ आपके लिए सम्विधान सभा का निर्मार के जाएगा ताकि आप अपना स्वयम का सम्विधान बना सके सब बाते युद्ध के पस्चाथ कोई भी एक भी बात इस प्रस्ताव में इसका मिसन के द्वारा नहीं कही गई जो तत्काल प्रभाव से भारतियों को दी जाएगी सब चीजे आफ्टर वार अब यहाँ पर जब यह बात बार बार अंग्रेज वही घिस्या पिटा प्रस्ताव जब लेकर आ रहे थे तो उसी घिस्या पिटा प्रस्ताव को गांधी जी जब देखते हैं तो गांधी जी का पारा बढ़ जाता है और गांधी जी इस समिसन को क्रिप समिसन को गांधी जी के द्वारा गांधी जी का एक statement आएगा और गांधी जी इस mission को कहेंगे या एक post-dated check है post-dated check है ठीक या उत्तर-दिनांकित check है या एक क्या है उत्तर-दिनांकित check की तरह है उत्तर-दिनांकित check की तरह है जिसमें date बाद की लिख दी गई है और पैसा बाद मी निकलेगा ऐसी बात कही जा रही है हम मांग रहे हैं आज आजादी और बाद में ये लोग टाल रहे हैं बातों को टाल रहे है ठीक है तो यहाँ पर इसी एक check से compare करते हुए गांधी जी बोलते हैं कि ये क्या है post-related check है उत्तर-दिनांकि check की तरह नजर आता है क्रिप समिसन इसके अलावा जवाहर वाल नहरू भी एक comment कर देते हैं लगे हां ठीक है नहरू जी भी comment करते हैं और नहरू जी कहते है कि ये जो क्रिप समिसन इसके अंग्रेज जो है ये दिवालिया होने वाले bank हैं लोग तो इन्हों ने भी comment कर दिया और क्या कहा, कि अंग्रेज क्या होने वाले हैं, दिवालिया होने वाले हैं, दिवालिया होने वाला क्या कहा, बैंक कहा, बैंक, दिवालिया होने वाला बैंक, तो ये दो कमेंट को याद रखेगा, ये दो कमेंट एक्जाम में पूछे जाते हैं, कि गांधी जी ने पोस्ट चेक किसे कहा और जवाहल नहरू ने दिवालिया होने वाला या बैंकरप्ट बैंक किसे कहा ठीक है चली अब यहां भारतियों को लगने लगा कॉंगरेस पार्टी को गांधी जी को भी लगने लगा कि अंग्रेजों से जो हम दिमांड कर रहे हैं वह तो पूरी होती नजर नह जाते हैं थेक जब यह बात गांधी जी को समझ में आई तो गांधी जी ने चमधा जुलाई 1931 सको वर्धा में से ओंग्रेस वरकिंग कमीटी कांग्रेस कारी समीति की एक बैठक बुलाई और कांगर्रेस कारी समीति में इस बार बैठक में जो चर्चा हुई उसमें गांधी जी ने कहा अब जो लड़ाई होगी आंदोलन होगा वो आर पार की लड़ाई होगी और अब हमें यहाँ पर अंग्रे जोगों कैसे भी करके भारत से बाहर करना होगा और अब हम एक आंदोलन करेंगे जिसे कहेंगे क्या भारत छोड़ो आंदोलन quit India moment ठीक तो जहां से देखे यहां पर एक वर्धा प्रस्ताव लाया गया वर्धा प्रस्ताव वर्धा प्रस्ताव और यह वर्धा प्रस्ताव था चौंदा जुलाई चौंदा जुलाई 1922 का जब Congress Working Committee या Congress कारे समीती की बैठक हुई Congress कारे समीती की बैठक हुई और यहीं भारत छोड़ो आंदोलन की बात करेगी भारत छोड़ो आंदोलन की सुरुवात की बात ठीक एक प्रस्ताव मैं आपको बता रहा हूं उसको ध्यान से देखे इसमें जो आप भारत छोड़ो सब्द देख रहे हैं भारत छोड़ो यह जो सब्द आप देख रहे हैं यह भारत छोड़ो सब्द गांदी जी का दिया गया नहीं था आंदोलन गांदी जी सुरू कर रहे हैं परन्तु यह सब्द जो है गांधी जी का दिया हुआ नहीं था या भारत छोड़ो या कुट इंडिया जो बात कही गे मुमेंट की यह सब्द दिया गया था यूसुफ मेहर अली जी के द्वारा यह सब्द दिया गया था कौन सा भारत छोड़ो आंधुलन सब्द यूसुफ मेहर अली के द्वारा दिया गया था ठीक यूसुफ मेहर अली के द्वारा अब देखिए यहाँ पर जब भारत छोड़ो आंधुलन की सुरुआत होनी थी तो एक दिन निधारित किया गया था और वह दिन था आठ अगस्त 1942 ठीक आंगोलर की सुवाद करने के लिए कॉंग्रेस के सभी प्रांतों से जो निता इखटा हुए वह इखटा हुए ग्वालिया टैंक मैदान ग्वालिया टैंक मैदान बॉंबे में आठ अगस्त 1942 को कॉंग्रेस के सभी निताहाई खटा हुए और गांधी जी ने आंदुलन की सुरुआत करते हुए एक नारा दिया कि मैं आपको एक मंत्र दे गा हूँ और इस मंत्र का आप पालन करें और इसी मंत्र पर अब यांदुलन चलेगा और यह मंत्र था करो या मरो किसी भी प्रकार से इस बार हम को आजादी चाहिए इसके लिए गांधी जी ने यहाँ पर करो या मरू का नारा दिया अब देखे बात को समझे ध्यान से करो या मरू का जब नारा गांधी जी ने दिया और अंदोलन को सुरू जब किया तो उस समय अंग्रेज भी इस बार तयार थे उनको पता था आंदोलन सुरू होने वाला है और अंदोलन को तुरंत समातर करने के लिए यहाँ पर अंग्रेजों की जो तयारी थी वह कहलाया Operation Zero Hour Operation Zero Hour का यहाँ पर अंग्रेजों के द्वारा एक Mission चलाया गया और जब अंदुलन सुरू होना था तो उसी रात उसी रात अंग्रेजों के द्वारा ध्यान रखेगा जब अंदुलन सुरू होना था उसी समय रात बारा बजे से आपरेशन जीरो आवर चलाया गया आपरेशन जीरो आवर जीरो आवर का मतलब समझ रहे हैं रात को बारा बजे रात बारा बजे को जीरो आवर कहा जाता है जीरो आवर तो रात बारा बजे से यहाँ पर कॉंग्रेस के बड़े नेताओं की गिरफ्तारिया होनी चालू हो गई जिसमें गांदी जी को सबसे पहल गिरफ्तार किया गांधी जी गिरफ्तार हुए सांती साथ गांधी जी के साथ उनकी पत्री कस्तुर्बा गांधी कस्तुर्बा गांधी गिरफ्तार हुए और महादेव देशाई महादेव देशाई ये भी गिरफ्तार हुए तो यहाँ पे आंदोलन को शुरू करने से पहले ह गांधी जी कस्तुर्वा गांधी महादेव देशाई को गिरफ्तार करके पूरे के पूरे के आगा खाँ पैलेस पूरे के आगा खाँ पैलेस में इन्हें रखा गया पूरे के आगा खाँ पैलेस में इन्हें रखा गया क्लियर है ध्यान देना यहां पर यह mission के बारे में आपको पूछता है ठीक operation zero hour ठीक comment section में बताईएगा आप सभी छात्र सभी student बताएंगे कि इस operation zero hour के तहद जो मद्ध प्रांद से जो निता गए थे उन निताओं को किस स्थान पर operation zero hour के तहद गिरफतार किया गया था comment section में स किस स्थान पर की गई थी किस स्थान पर की गई थी ठीक अब जब भारत छोड़ो अंदोलन quit India moment जब चल रहा था ठीक है ध्यान देंगे जब भारत छोड़ो अंदोलन जब इसकी सुरुवात हुई तो गांधी जी ने विशेशूप से मैंने आपको दो-तीन पॉइंट बताये थे ध्यान रखना भारत छोड़ो अंदोलन में अब क्या-क्या बातें अलग हैं उसे आप ध्यान दिए असयोग में आपने देखा बहिसकार, बायकॉट, विदेशी वस्तूओं का बहिसकार ये सब चीजे हुई थी ठीक है, सांथी सांथ आपने देखा कि सवीना वग्या अंदोलन में कानून तोड़े गए थे, एक विसेस्ता थी पर अब भारत छोड़ा अंदोलन में गान्दी जी ने उद्देश थोड़ा सा बदला, अभी हमने थोड़ा पहले डिसकस भी क्या था यहाँ पर गान्दी जी ने कहा कि किसी भी व्यक्ति को अब अपने सरकारी पद त्याग करने के जर्वत नहीं है इसकुल कॉलेजों में जो छात रहें वो इसकुल कॉलेज ना छोड़े इसके अलावा जो मजदूर हैं या किसान हैं वो टैक्स ना दे ऐसी बात गान्दी जी ने नहीं कही ठीक है तो बुलेंगे भई आंदोलन में होगा क्या तो यहाँ पर गान्दी जी कहेंगे कि आप जिस भी पद में जिस भी सरकारी पद में अगर कारे कर रहे हैं तो आप सरकारी पद में रहते हुए ही वहाँ पर विरोध दर्ज कराएं विरोध दर्ज कराएं जो छात्र इसकुल कॉलेजों में जा रहे हैं आप वहीं विरुदर्ज करो इसी करम में आपने देखा कि वकीलों को भी कहा गया कि आप वकालत न त्यागे ठीक और किसान को विशेश उरुप से बताया गया कि आपको टैक्स न देने की बाद तब आएगी जब वो जमिदार जिसको आप टैक्स देते हैं वो आपका समर्थ या प्रदर्शनकारियों का समर्थन अगर नहीं कर रहा है तभी आप जमिदार को टैक्स न दे ठीक साथी साथ राजा को भी अगर कोई देशी रियासत के राजा है उसे आप टैक्स न दे अगर वो आपके आंदोलन का या इस आंदोलन का समर्थन नहीं करता इस प्रकार से आंदोलन को चलाने की बात कहींगे इसी में हमको ये भी देखने मिलता है कि रेल चलाने वाला लोको पाइलट जो ट्रेन चलाता है ट्रेन के ड्राइवर ये ट्रेन के ड्राइवर ट्रेन चलाना नहीं छोड़ रहे हैं ट्रेन चलाते हुए यहाँ पर आंदोलन कारियों को एक जगा से दुसरे जगा ले जाने का काम कर रहे हैं सांती सांत उनको जरुत पढ़ने वाली वस्तों को भी एक जगा से दुसरे जगा ले जाने का काम कर रहे हैं ठीक है यानि कि सभी लोग सभी लोग जिस इस्तर पर जिस इस्तर पर लोग जूर सकते हैं वो इस अंदोलन में अपने कारी करते हुए समर्थन दे रहे हैं और उसी में आपको एक प्रश्णम पूछा गया कि गरवाल रेजिमेंट के सैनिकों ने क्या किया कि गरवाल रेजिम चुप से पूछा जाता है और ये पूछा भी गया है तो याद रखेगा इस समय भारत छोड़ों अंदोलन के समय एक समनांतर सरकार की समनांतर सरकार बनाई गए थी समनांतर सरकार जिसे हम कहेंगे पैरलल गौवर्नमेंट ठीक है समनांतर सरकार अब आप कहेंगे सरी समनांतर सरकार होती क्या है समनांतर सरकार के मतलब वह सरकार जो बिटिस गौवर्नमेंट के रहते हुए अपने छेतर में स्वतन्द रूप से कारी कर लिए जैसे आप देखिए अभी के समय में अगर हम देखे 36 गड़ में तो कॉंग्रिस की सरकार है परन्तु हमको कई बार यह भी सुनने को मिलता है कि हम जब बस्तर के छेतर में जाएं बस्तर की जंगली छेतरों में ठिक तो वहाँ पर नकसली जो हैं कुछ छेतरों पर अपना बहुत ज़्यादा प्रभाव बनाये हुए और अपनी खुद की एक सरकार वहाँ पर चला रहे हैं खुद की सरकार खुद का एक कानून चला रहे हैं यह चीज़े नजर आती है तो एक सरकार 36 गड़ में है उसके समनांतर में पैरलल में नकसलीयों के द्वारा जंगल में कुछ छेतरों पर अपनी सरकार चलाने का प्रयास किया जा रहे हैं इसी कुझ कहा जाता है समनांतर सरकार पैरलल गौर्बनेंट है सम्रांतर सरकार बनाने का प्रयास किया गया याद रखना चित्तु पांडे के द्वारा चित्तु पांडे के द्वारा सम्रांतर सरकार बनाए गई और यह सम्रांतर सरकार जो थी बलिया बनाएंगे याद रखेंगे कहा बनी सम्रांतर सरकार बल्या उत्तर प्रदेश में ठीक ये कोश्चन पूछा जाता है इसके लावा आपको देखने मिलेगा कि पैललर गौर्मेंट ऐसा नहीं है कि आपके यूपी के बल्या में बनी इसके लावा आप देखेंगे महराष्ट के महराष्ट की सतारा में पैललर गौर्मेंट बनाए गई और यहाप पैललर गौर्मेंट बनाए गई थी वाइवी चवहाण के द्वारा वाईवी चमहाण के द्वारा और इनका साथ दिया था नाना पाटील ने यहाँ पर महाराष्ट के सतारा में एक सरकार बनाई वैसे ही महाराष्ट के अलावा बंगाल के मिदनापूर में एक तामुलुक सरकार बनाईगे तो इस प्रकार से एक पैलल गौर्मेंट बनाने का प्रयास किया गया और अंग्रेजों के अंग्रेजों के स्वराज को अंग्रेजों के कारे को चुनौती देने का प्रयास यहाँ पर हमको देखने को मिला ठीक क्लियर है या तक तो यह तीन पहला गौर्मेंट के बारे में आपको ध्यान रखना है एक चित्तू पांडे ने पहली सरकार बनाई सतारा में वाईवी चोहार ने विद्नापूर में तामुलिक जाती सरकार एक बनी ठीक चली एक और प्रेशन जो है भारत छोड़वां दोलों समंदीत पुछा जाता है वह है भूमी गत रेडियो का संचालन भूमी गत रेडियो का संचालन तो उस समय भूमी गत रेडियो का संचालन किया गया था उसा महता के द्वारा उसा महता के द्वारा एक भूमी गत रेडियो का संचालन किया गया था बॉम्बे से ठेक तो भूमी गत रेडियो क्या है ये भूमी गत रेडियो को मतलब कि इसकी फ्रिक्वेंसी ऐसी रखी जाती थी कि रेडियो का प्रसारण जब होता था तो ये frequency जो है केवल अंदोलनकारियों को पता चलती थी और अंदोलनकारी वहां से जो जानकारी उनको मिलती थी उसके अनुसार, अगले दिन क्या हमें करना है उसके जानकारी वो लेते थे और कहाँ पर अंग्रेज आने वाले हैं उसकी भी जानकारी मिलती थी तो यहाँ पर उसमयता जो है यहां से जो अंदूलन कारी जो अंदूलन कर रहे हैं उनको जानकारी देने का कारे करती थे छूपय रूप में ठीक है जिसे हम भूमीगत रेडियो का संचालन कह रहे हैं यहाँ प्रश्ण भी पूछा हुआ है कुछ questions all गर लेते हैं फिर हम आगे बढ़ेंगे गांधी इर्विन समझोते में सामिल होने में सबसे महतपूर्ण भूमी का निभाई ठीक है बताईए सबसे महतपूर्ण भूमी का किसने निभाई बताईए यहाँ पर क्या होगा आंसर बताएंगे सभी चात्र आंसर क्या होगा गांधी इर्विन जो समझोता हुआ था उसमें सबसे महतपूर्ण भूमी का किसने निभाई थी इसके बारे मगदाने ठीक तो यहाँ पर महत्पूर्ण भूमिका जो निभाई थी तेज बहादूर सप्रूर ने निभाई थी ठेक है ध्यान रखना है इस चीज़़गा अगला जो प्रश्ण है निमिलिकित कत्नों पर विचार कीजे जवाहलाल नहरू ने दूसरे गोल में सम्मेलन सम्मेलन में भारती राष्टी कॉंग्रेस का प्रतिनीधित्व किया कारण गांधी इर्विन समझोते में राष्टी कॉंग्रेस के दूसरे गोल में सम्मेलन में भाग लेना अंतर नहीं था बताईए क्या होगा ध्यान से देखिए बताईए क्या होगा इसका इसके आंसर के बारे में बताईए ठेक तो यहाँ पर देखिए जवाहाल नहिरू दूसरे गोल में सम्मेलन में 1922 में भारती राष्टी कॉंग्रेस का पतिजिनी दित्व किये ये बात गलत है परंतु कारण कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर गांधी इर्विन सम्झोते में भारती राष्टी कॉंग्रेस का दूसरे गोल में सम्मेलन में भाग लेना अंतर नहीं था ये पॉइंट सही है तो आपका जो ऑप्सन नमबर डी है कि ए गरत है आर सही है ये ऑप्सन आपका करेट है अगला बताईए इसका अंसर देंगे सभी ध्यान से बताएंगे क्या होगा ध्यान से बताएंगे इसका अंसर क्या होगा सभी ठीक है बहुत सारे पॉइंट मैंने डिसकस किये थे गोल में सम्मेलन से उससे सम्मंदी थे बताईए तो यहाँ देखिए प्रथम गोल में सम्म बात करें दरीत वर्ग का अलग निर्वाचन मंडल की मांग जो है प्रतम गोल में समयले में रख दी गई थी याद रखना रख दी गई थी परंतु दूसरे वाले में इसे सामिल किया गया था और उसे परमिसन यानुमती मिल गई थी ठीक है समर्थन कर दिया गया था दूसरे वाले में ठीक है तो पहला वाला में अलुज़म्ट करулиा था तो ये पंट आपका करेक्ट है पुन्ह पेक्ट में स्थानी निकाहई को में सेवां में दलित वर्गों के प्रतिमीधत्यों के विशेस उपल उपबंध रखे गए ये बाद भी सही है तिती गोल में सम्मिलन में भारती राष्टी कॉंग्रेस ने भाग नहीं लिया था ये बाद भी सही है याद अठना गांधी जी और भारती राष्टी कॉंग्रेस ने केवल दूसरे गोल में सम्मिलन में भाग लिया था और तीनों गोल में सम्मिलन मे भाग लेने वाले BRM बेट करते इस बिंदु को आपको ध्यान रखना है ठीक है तो आपको क्या होगा 1,2,3 correct होगा 1,2,3 correct अगला बताईए क्या होगा इसका जवाब इसका जवाब देंगे किसलिए गांदी जी ने उपवास किया था मैंने बताया था अंसंग किया था गांदी जी ने किस कारण से किया था गांदी जी ने इसके बारे में बताईए किस कारण से गांदी जी ने किया था ध्यान से देखके बताइए आंसर क्या होगा सभी छात्र प्रयास करेंगे जवाब देनेगा सभी टॉपिक हमने पढ़ लिये हैं सभी छात्रों को इसका जवाब देना है सभी छात्रों को इसका जवाब देना है सभी छात्र इसका जवाब देंगे बताइए क्या होगा तो इसका जवाब होगा option number D option number D ठीक क्योंकि गोल में सभा में भारती राजमितिक आकांच्छाओं को संतूष्ट करने में असफल हुई ये बात आपकी सही है ठीक है कत्रों में से यहाँ पर देखिए आपको पुछा कि इसलिए किया गया क्योंकि यहाँ पर असफल हुई ऐसा तो कोई रिजन ही नहीं था ये बात नहीं है कॉंग्रेस मुसिलिम लिट में मत भीन नता थी ये बात यहाँ पर ये वाली बात भी गलात है जिसके कारण मर्णू प्रांथ यहाँ पर हिनों नहीं किया इसके लावर रेमजे मैं डॉनल ने साम्रदाइक अधिमरीना की गोष्णा की ये बात सही है ठीक है यहाँ पर इस पॉइंड में ठीक तो इसमें बताईए कौन सा जवाब सही होगा गांधी जी के उपवास का यहाँ पर रिजन आपको बताना है टीनों में से कौन सा सही है उसको बताना है ठीक तो यहाँ पर अगर हम देखे रेमजे मैं डॉनल ने साम्रदाइक अधिमिरेने की घुष्णा की थी इस कारण से ही गांधी जी ने कि चल कर क्या किया था उपवास रखा था पूने में ठीक है तो आपका option number C क्या होगा इसमें correct होगा option number C correct हो अगला देखें सामपताइक अधिनिर्णा की घोटना के पस्चाद कौन सा समझाता हुआ अभी हमने पढ़ा था सामपताइक अधिनिर्णा यानि कुमिनल आवार्ड की घोष्टना जब हुई तो उसके बाद कौन सा समझाता हुआ था तो वह समझाता कौन सा था पूना agreement पूना समझाता ठीक 19.35 के अधिनियम के उपरांद 19.37 में जब चुना हुए तो कॉंग्रेस के मंतिरु मंदल का कारेकाल क्या था बताइए मैंने बताया था दो साल का कार्यकाल था प्रन्थु एक्जेक्ट महीने के बारे में पूछा गया तो आफ बताएंगे कितने महीने کॉंग्रिष की सरकार चल पाई कितने महीने कॉंखरिस की सरकार चल पाई तो यहां पर इसका जवाब होगा ीवल 28 माह 28 माह दो साल चार महीने केवल इनकी सरकार चल पाई और इसके बाद सरकार निरस्त हो गए ठीक मुसलिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया ठीक तो मैंने बताया था मुसलिम लीग ने वर्स 1949 22 दिसंबर 1949 के दीन मुसलिम लीग के द्वारा मुक्ति दिवस बनाया गया चलिए अब हम टॉपिक आगे बढ़ाएं तो हमें जानकारी मिलती है कि भारत छोड़ो आनोलन की पश्चा अब अंग्रेजों को फिर से यहां पर चर्चा करनी थी जिसके के लिए एक वैवल प्लान लॉड वैवल की अधिर्चता में बनाएंगे ठीक है जिसे वैवल योजना कहते है ठीक है तो यहां पर अब एक और प्लान एक योजना आने वाली है जिसे हम कहेंगे क्या वैवल योजना ठीक है क्या कहेंगे वैवल प्लान वैवल योजना यह जो प्लान लेकर आया जाता है यह लेकर आया जाता है चमदा जून 1945 चमदा जून 1945 को यह योजना लाई गई इस योजना के अंतरगत क्या बाती थी उससे समझे ठीक इस योजना के अंतरगत लॉड वैवल ने कहा कि जो वाई सराय की कारकार्णी है वाई सराय की जो कारकार्णी है वाई सराय की कारकार्णी इसका विस्तार किया जाएगा वाई सराय की कारकार्णी का विस्तार किया जाएगा ठीक है जिसमे अब जो है वाइसराय वाइसराय और कमांडर इन चीफ के पद को छोड़कर कमांडर इन चीफ के पद को छोड़कर अन्य सदस्य जो रहेंगे अन्य सदस्य में हिंदू और मुसलीम हिंदू और सदस्यों की संख्या संख्या बराबर होगी हिंदू और मुसलीमों की सदस्यों की संख्या जो है बराबर होगी ध्यान समझे यहां पर बोला क्या जाए जो वाइसराय की कमिटी जो तयार होगी कारकारणी जो तयार होगी उसमें अगर मालनों की बात यहां पर 12 member है YSRI की कारकारणी में तो एक उसमें क्या होगा YSRI के लिए seat होगा YSRI के लिए एक seat YSRI रखेगा एक इसमें commander in chief होगा एक seat commander in chief के लिए रहेगा ठीक है commander in chief के लिए तो यहाँ पर बताईए दो seat चली गई एक इसके पास एक इसके पास तो बची कितनी 10 seat इस 10 seat को बराबर बराबर हिंदू और मुसलिम सदस्यों के लिए रखा जाएगी हिंदू और मुसलिम यानि इनके लिए 5 और इनके लिए 5 तो ये बात कही गी थी विसे सुर्प से किसमे वैवल प्लान में वैवल योजना में कि हिंदू और मुसल्मानों के लिए यहां पर बराबर seat रखी जाएगी मतलब वाय सराय की कारकारणी के विस्तार तो हो रहा है और कारकारणी में इस बार विसेस यह है कि भारतियों को सामिल किया जा रहा है और जो फैसले होंगे अब भारतियों के द्वारा लिए जाएंगे ठीक चलिए अब देखें जब यहां हिंदू मुसलिम की जो seat बराबर करनी की बात हुई वैवल प्लान की बात हुई तो वैवल प्लान को रखा जाना था कॉंग्रेस और मुसलिम लिग के सामने और कॉंग्रेस और मुसलिम लिग के सामने उस समय की ग्रिस्मकालिन राजधानी ग्रिस्मकालिन ने गर्मी के समय अंग्रेजों की राजधानी अलग हुआ करती थी और वह राजधानी थी सिमला तो सिमला कॉंफरेंस 25 जून 1945 के दीम जिसमें कॉंग्रेस के लोगों को बुलाया गया और कॉंग्रेस के तरफ से यहाँ अबुलकलाम आजाद आए कॉंग्रेस के तरफ से अबुलकलाम आजाद और मुस्लिम लीग की तरफ से मुहम्मद अली जिन्ना सामिल हूँ मुहम्मद अली जिन्ना यहाँ पर सामिल हूँ ज्यान से देखिए यह सिमला कॉंफरेंस जो हो रहा है सिमला सम्मिलन जो हो रहा है इस सिमला सम्मिलन में कॉंग्रेस के लोगों को भी बुलाया गया और मुस्लिम प्रतिमिधियों को भी बुलाया गया जिसमें हम देखते हैं कॉंग्रेस के तरफ से मौलाना अबूल कराम आजाद आते हैं और मुस्लिम लीक की तरफ से हमें देखने को मिलते हैं कौन मौमद अली जिन्ना देखने को मिलते हैं अब देखें यहाँ पर मामला क्या होता है सिमला सम्मिलन में होता क्या है ज्यान समझ और मुसल्मानों की seat बराबर कर दी जाएगी ठीक है यह बात कहीगे ठीक है जैसे मैंने बताया एक दो तीन चार पांच छे साख आठ नो दस यह दस सीट है दस सीट तो दस सीट किसके लिए रिजर्व रहेगा यह पांच हिन्दों के लिए और यह पांच मुसल्मानों के पांच मुसल्मानों के लिए रिजर्व रकर दी अब मामला क्या अटकता है उससे समझे यहां पर बात आई मुसलिम लीग की मुसलिम लीग का कहना यह था कि यह जो सीट है पांच जो सीट है इसमें जो मुसलिम सदस सामिल होंगे या चुनाओं में या किसी प्रकार से यह केवल और केवल मुसलिम लीग से होंगे मुसलिम लीग से होंगे मतलब यह पांच मुसल्मान मेंबर जो होंगे सदस से होंगे कहां से होंगे मुसलिम लीग से होने चीए यह किसी और पार्टी से किसी और अन्यदल से नहीं होने चीए नहीं होने चीए यह बात कहिए तो तो PASSEIT मुसल्मानों के लिए RES어요 की है, हम यह नहीं बोल रहे हैं कि यहां पर Muslim league के ही मुसल्मान यहां पर आएंगे, यहां पर यह भी हो सकता है कि मुसल्मान जो आएं, वो Congress Party से भी आ सकते हैं, यह open रखा गया था, कि Congress Party के मुसल्मान यहां पर आ सकते हैं, अबूल कलाम आजाद यहां पर चुनाओ लड़ते और यहां पर आ जाते कोई दिक्कत नहीं यहां चुनकर यहां पहुंच जाते परंतु मुस्लिम लीग ने अडंगा डाल दिया उसको तो यह बात पसंदी नहीं आई उसका कहना यह था कि मुसल्मानों का नितित करता तो हम ह हैं कॉंग्रेस पार्टी नहीं है और मुस्लिम लीग के तरफ से ही क्या होने चीए मुसल्मान आने चीए हम ही उनके करता धरता है हम ही उनके लिए कर रहे हैं सब चीए इसलिए यह पांस सीट इनको मिलने चीए और इसी बात पर यह जो वैवल प्लान था वैवल प्लान जो तो एक वेवल प्लान आया था वह भी क्या हो गया? फेल हो गया समझ मारी सब चीजे ध्यान से आप जितने भी पॉइंट आपको बताय जा रहे हैं उसे समझते जाएए और पढ़ते जाएए ठीक? देखें अगला बिंदू समझे अब यहाँ पर ब्रिटेन में चुना होता है और ब्रिटेन में लेबर पार्टी के प्रधान मंत्री बनेंगे क्लिमेंट एटली ठीक है? आप बताएंगे लेबर पार्टी के अलावा वहाँ पर जो कंजर्वेटिव पार्टी थे जिसके पूरो के जो प्रधान मंत्री थे जो हारे थे उनका नाम क्या था ठीक है यहाँ पर अभी ब्रिटेन में चुनाव हो गया है चुनाव होने के बाद अभी लेबर पार्टी के क्लिमें एटली जो है प्रधान मंत्री बन रहे हैं इसके पहले के प्रधान मंत्री कौन थे इसे comment section में बताई ठीक चलिए तो यहाँ पर Clement Italy क्या करेंगे चुनाओ जीच जाएंगे और Clement Italy जो है लेबर पार्टी के ये जो है भारतियों का भारतियों के जो सुराज की बात कर रहे हैं ये आजादी की बात जो कर रहे हैं उसका ये समर्थन करते और समर्थन करते हुए अब ये last एक mission भेजने वाले हैं जिसे हैं कहेंगे हम cabinet mission cabinet mission ठीक तो अब भारत में क्या आने वाला है cabinet mission भारत में आएगा cabinet mission की अगर बात करें तो यहां आएगा 24 मार्ज 24 मार्ज 1946 ठीक इसमें अगर सदस्य की बात करें तो इसमें तीन सदस्य सामिल थे तीनों को आपको याद रखना है ठीक सबसे पहले याद रखेंगे स्टैफर्ड क्रिप्स स्टैफर्ड क्रिप्स ठीक दूसरे थे अलेक्जेंडर दूसरे थे अलेक्जेंडर और तिसरे हैं क्रिप्स ठीक लोरेंस तो क्रिप्स से इस्टैफर्ड जोरेंस ते तीन सदस्य यहां पर सामिल थे और यह तीनों के तीनों British cabinet के minister थे इसी कारण से cabinet minister इस mission को ले कर आ रहे हैं इस कारण से इसका नाम क्या रखा गया cabinet mission cabinet minister होने कारण नाम क्या पढ़ा है cabinet mission जो भारत आया 24 मार्च 1946 को 24 मार्च 1946 को क्लियर है बाते समझ में आ रही है ये एक last mission हम कह सकते है important mission cabinet mission जिसके दौ़ारा एक प्लान अब भारतियों को दिया जाएगा कि आगे हम क्या करने वाले हैं ठीक चले कैबिनेट मिशन में सबसे इंपोर्टन बात क्या थी उसको समझे कैबिनेट मिशन ने सबसे पहला ही ला Jan यहां बता दिया कि हम आप मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग जो है पाकिस्तान की मांग को ठुकराते है या पाकिस्तान की मांग जो है पहले ही लाइन में आस्विकार कर दी गए पाकिस्तान की मांग को आस्विकार कर दी गए इसके अलावा भारत को संघ बनाने की बात कहेगे यूनियन बनाने की भारत को संघ बनाने की एक बात कहेगे अगला पॉइंट भारत के लिए एक सम्मिधान सभा Constitutional Assembly सम्मिधान सभा की बात कहेगे ठेक इसके लाव हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर अब प्रांतों को प्रांतों का जो विभाजन है प्रांतों का विभाजन समूम में किया गया प्रांतों का विभाजन गुरुप समें किया गया समूम में किया गया जिसमें पहला एक गुरुप A था जो हिंदू समर्थे जितने भी प्रांद थे उसे रखा गया था गुरूप A तो इसमें कौन-कौन से सामिल थे याद रखेंगे इसमें सामिल था मद्रास इसमें सामिल था बॉम्बे संयुक्त प्रांथ संयुक्त प्रांथ मध्य प्रांथ मद्धेपरांद ओडिसा और बिहार ठीक है इतने छेतरों को यहाँ पर सामिल किया गया था ग्रूप A में जो हिंदू समर्थित थे दूसरे ग्रूप B में ग्रूप B में अगर बात करें यहाँ पर उत्तर पस्चिम नौर्थ वेस्ट प्रोविंस उत्तर पस्चिम प्रांद उत्तर पस्चिम प्रांद के साथ बलुचिस्तान बलुचिस्तान को सामिल किया गया था ग्रूप C में अगर देखें तो बंगाल और असम को रखा गया बंगाल और असम को रखा गया ध्यान से देखें दो जो आपको ग्रूप खा और गा देखने को मिल रहे हैं उसमें कहीं न कहीं जो मुस्लिम समर्थिच्चेत्र हैं उसे रखा गया और उपर जो आप देख रहे हैं पर हिंदू समर्ति छेत्र था जितने भी छेत्र थे हिंदू समर्ति छेत्र थे ठीक इसके लावा अन्तिम जो important बाट थी वह यह थी कि अब अंतरीम सरकार का गठन किया जाएगा अंतरीम सरकार का गठन करने का एक सुझाओ दिया गया ठीक, क्लियर है यहां तक चीज़े तो यह बात है कब की वर्स 1946 अंतरिम सरकार की गठन की बात यहां पर कही गए क्लियर है यहां तक, ठीक चलिए, अब हम आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने के साथ, अब हमको देखने मिलता है कि मुसलिम लीग की जो मांगे थी, डिमांड थी वह पूरी नहीं हूँ पाई और मुसलिम लीग की डिमांड पूरी ना होने के कारण, मुसलिम लीग ने पूरे देज भर में वे आपक दंगे, साम्रदाइक दंगे फैला दिये और आप नारे लगने लगे लड़कर लेंगे पाकिस्तान जो होगा देखा जाएगा सीधी कारवाही दिवस डारेक टैक्संडे के रूप में यहाँ पर सुरुवात कर दी गई और आप जो हैं भारत में हर छेत्र में साम्रदाइक दंगे होने लगे साम्रदाइक दंगे होने लगे इनी साम्रदाइक दंगों में हमें देखने को मिलता है कि बंगाल का एक नुवा खोली नाम का एक छेत्र होता है और नुवा खोली में गांधी जी के द्वारा संप्रदाइक दंगे को संप्रदाइक दंगे को रुकवाया जाता है जिस संप्रदाइक दंगे को पूरी की पूरी सेना नहीं रोग पा रही थी उसे अकेले गांधी जी रोग दिये और जब गांधी जी ने यह सहासिक कारे किया था उस समय तभी Lord Mountbatten ने गांधी जी को One Man Boundary Force कहा था One Man Boundary Force कहा था इस बात का यहां रखे कि चलिए अब हम आगे बढ़ें तो यहाँ पर हम को जानकारी मिलती है Clement Aitli के बारे में Clement Aitli के बारे में Clement Aitli की जब सरकार बनी तो Clement Aitli के बारे मैंने बताया कि वह चाते थे कि भारत को क्या किया जाए आजाद कर दिये जाए आजाद कर दिये जाए और Clement Aitli के द्वारा एक घोशना की जाती है जिसे हम Aitli घोशना कहते है और यह घोशना की जाएगी 20 फरवरी 1947 को 20 फरवरी 1947 को यहाँ पर बिटेंग के प्रधान मंद्री क्लेमिन इटली घोशना करेंगे कि अब हम भारत में जादा समय तक सासन नहीं करेंगे और जून 1948 के पहले पहले जून 1948 के पूरव भारत को स्वतंद्रक कर दिया जाएगा भारत को स्वतंद्रक कर दिया जाएगा जून 1948 के पहले भारत को स्वतंद्रक कर दिया जाएगा भारत की सत्ता सौप दी जाएगी भारत को सत्ता सौप दी जाएगी ठीक यह बात कहते हुए अब भारत में अंतिमवाज सराय Lord Mountbatten को भीज़ा जाएगा और Lord Mountbatten जब यहां आएंगे तो Mountbatten प्लान लेकर आएंगे क्या लेकर आएंगे Mountbatten योजना Mountbatten प्लान या Mountbatten योजना लेकर आएंगे और यह Mountbatten योजना जो है इसे हम देखते हैं कि योजना जो आई थी वह तीन जून 1947 को आए थी ठीक है तीन जून 1947 को आए थी ठीक इसी कारण से इसे हम तीन जून की योजना भी कहते हैं क्या कहते हैं तीन जून की योजना भी इस अमाउंट बैटन प्लान को इस अमाउंट बैटन योजना को कहा जाता है ठीक है इस योजना के तहट बात कही जाती है वह important बात यह है कि अब जो है दो राष्ट का निर्माण किया जाएगा दो राष्ट का निर्माण किया जाएगा साथी साथ दो सम्विधानों का निर्माण किया जाएगा दो राष्ट और दो सम्विधान दो कॉंस्ट्रेंट का निर्माण करने की बात कही यानि विभाजन की बात कही ने कही माउंट बेटन प्लान में हमको देखने को मिल जाती है इसके पश्चाथ यहाँ पर कहा जाता है कि विभाजन के लिए एक सीमा आयो का गठन किया जाएगा क्या किया जाएगा एक सीमा आयो का गठन किया जाएगा सीमा आयो का गठन किया जाएगा क्लियर है और सीमा आयो का गठन का कारिया होगा सीमा बॉंडी एक कमिशन का कारिया होगा कि भारत और पाकिस्तान की एक सीमा बनाए तो इस तीन दीम की योजना में यह सब बात कह दी गए थी अब जो है एक अधिनियम बनेगा जिसे हम कहेंगे भारत स्वतंतरता अधिनियम भारत स्वतंतरता अधिनियम 1947 भारत स्वतंतता अधिनियम इंडियन इंडिपेंडेंडेंस एक्ट और इसे ब्रिटीश संसद में ब्रिटीश संसद में भेज दिया जाएगा ब्रिटीश संसद में भेज दिया जाएगा और माउंट बैटन माउंट बैटन के द्वारा यह पेस किया जाएगा माउंट बैटन के द्वारा यह बिटिश संसक में पेस किया गया और 18 जुलाई 18 जुलाई 1947 को यह बिल पास हुआ 18 जुलाई 1947 के दिन भारत स्वतंता अधिनियम भारत स्वतंता अधिनियम पास कर दिया गया जिसके अंतरगत 4 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना और 15 अगस्त 15 अगस्त 1947 को हमारा स्वतंतर भारत एक स्वतंतर भारत स्वतंग्र भारत का निर्मान हुआ 15 गर्स 1947 को हमारा देश आजाद हो गया और इस प्रकार इस प्रकार हम देखे कि गांदी जी ने किस प्रकार अपना युगदान दिया और यहाँ पर अलग-लग मिसन आए और अलग-लग यहाँ पर प्रावधान बनाये गए भारतियों के लिए ठीक है? समिधान सभा कभी नीरमान हुआ और समिधान सभा जब तक हमारे हाँ समिधान नहीं बनेगा मतलब 1946 समिधान सभा बन जाएगी और 1946 से लेकर 49 तक यह कारे चलता रहेगा और वर्स 1949 यानि 26 नौबर 1949 जब समिधान बनाएगा उसके बाद भारत में आम चुना होंगे तब तक के लिए 1935 के अधिनियम के अनुसार बिटिस्क सरकार यहां पर कारे करते रहेगी तो एक अंतरिम सरकार बनेगी परन्तु और अंतरिम सरकार तब तक चलेगी जब तक हमारे हां आम चुनाव नहीं हो जाते ठीक इसके बाद की जो पूरी कहानी है आप पॉलिटी में कनेक्ट करते हैं पॉलिटी में जो हम पढ़ते हैं भारती समिधान का डेवलप्मेंट और विकास वो इसी क्रम में आपको देखने मिलेगा और इस कहानी को आगे बढ़ाएगा और समिधान कैसे बना और क्या बना इसके बारे में बताएगा ठीक है इसके पहले कुछ प्रशना आपको मैं होमवर्क में दे रहा हूँ जिसे आप सॉल करेंगे और बताएंगे कमेंट सेक्षन में इसका जवाब क्या होगा ठीक है भारती मुसल्मानों के लिए प्रिथक राज्य के लिए पाकिस्तान सब्द सबसे पहले किसने प्रयोग किया था ठीक है किसने प्रयोग किया था इसका जवाब आप कमेंट सेक्षन में देंगे ठीक इसके अलावा इसका भी बताएंगे कि मुस्लिम लीग ने किस सद्धीन पाकिस्तान दिवस मनानी की बात कहीं ठीक और लाश्ट एक कोश्न मताना है आपको व्यक्तिक सत्यगरा में विनोवा भावे को प्रतम सत्यगराई चुड़ा गया था ठीक है इन प्रश्णों का आप जवाब देंगे और इसे टॉप M.C. की सिरीज में जो हम आपको सिलिबस करवा रहे हैं पूरा सिलिबस करवानी का हमारा प्रयास है उसमें भारती इतिहास का हमने आदुनी भारत में भारती राष्ट्रियांदलम को हमने देखा ठीक है तो प्रकार आप जब जुड़े रहते हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी होती है और P.S.C. में आप बहतर प्रयास यहां पर कर पाते हैं ठीक है तो आप टॉप M.C. की सिरीज में जो हमारे multiple choice question की जो सिरीज चल रही है उसमें आप question के माध्यम से अपनी तैयारी करते रह हैं और किसी भी प्रकार का doubt हो तो आप comment section में पूछ सकते हैं आज की class हम इसी के साथ समाप्त करते हैं धन्यवाद जय चतिशगर